जानते हो एक Commando कैसे बनता है? बीस हजार पाँच सौ फुट की ऊंचाई से कूदे हैं आप। बीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ट्रैक करना, पचास मील तक साठ किलो का वजन उठाकर चलना, बिना हथियार के हथियारबंद लोगों से लड़ना एक Commando के लिए मामूली बात है। दस हजार लोगों में से सिर्फ एक Commando बनता है, सिर्फ एक।
गलती से टकराया है, चिपकना नहीं, चल निकल ले।
जब किसी आदमी को इतना मजबूर कर दिया जाए ना कि उसे अंजाम की परवाह ना रहे, ऐसे ही मामूली लोग आगे चल के बाहुबली बनते हैं।
इसे बचाने में मेरा कोई फायदा नहीं और तुझे तोड़ डालने में मेरा कोई नुकसान नहीं।
ओ ब्रूस ली के रिश्तेदार, 20 आदमियों को मार के ना हीरो मत समझ अपने आप को। 20 मिनट में यहाँ 200 पहुँच जाएँगे। तू जानता नहीं है एक एक को।
जब शिकार इतना ताकतवर हो तो शिकारी भी टक्कर का होना चाहिए।
मौत आई है जो मेरे फट्टे में टांग अड़ाई है उसने।
जंगली जानवर के पिंजरे में पैर रखने से पहले तसल्ली कर लेनी चाहिए कि पिंजरा बंद है।
अब टेंथ फेल लाशें भी नहीं गिन पाएगा।
Synchronize. Three, two, one. Time to tango.
क्या सपाट चेहरे से इंसान की झंड कर देते हो यार। लोगों के तो कपड़े इस्त्री किए हुए होते हैं, तुम्हारा तो चेहरा ही इस्त्री किया हुआ है।
हाँ? तेरे वाले महाभारत में अश्वत्थामा भी मरता है।
शिकारी कुत्ते लेके निकला हूँ।
कभी आदमी लेके निकलता है, कभी कुत्ते लेके। अकेले निकला कर, मर्द होने का एहसास हो जाएगा।
Commando A One Man Army शायद रियल से लगने वाले कुछ एक्शन सीन हटा दिए जाएँ तो यह एक रीजनल सिनेमा की दोयम दर्जे जैसी वाली फिल्म हो जाएगी। फिल्म की एकमात्र खूबसूरती उसका एक्शन है। इस एक्शन को कंप्यूटर या ग्राफिक्स डिजाइन के जरिए नहीं बल्कि रियल तरीके से शूट किया गया है। लगता है कि वाकई में कोई आदमी 10-20 गुंडों को पीट रहा है। इस एक्शन दृश्यों के अलावा यह फिल्म अपनी कहानी, उसे कहने के अंदाज और अभिनय तीनों ही क्षेत्रों में बुरी तरह से मात खाती है। फिल्म में जो बातें फ्लैशबैक में होनी चाहिए वहाँ से यह फिल्म शुरू होती है। फिल्म में घटनाओं को दिखाने का सीक्वेंस भी फिल्मी न होकर एक अपराध समाचार जैसा सपाट लगता है। फिल्म में लीड रोल कर रहे Vidyut Jammwal एक्शन दृश्यों में जितने अच्छे और सहज लगते हैं, अभिनय करने के मामले में उतने ही कमज़ोर और बनावटी। फिल्म एक्शन दृश्यों पर इतनी आश्रित है कि गानों में भी विद्युत डांस नहीं बल्कि एक्शन कर रहे होते हैं। कोई भी फिल्म कुछ अच्छे दृश्यों का कोलाज बनकर अच्छी नहीं बनाई जा सकती। यह बात फिल्म के निर्देशक Dilip Ghosh को अंत तक समझ में नहीं आती। यह कहानी भारतीय सेना के Commando करण यानी Vidyut Jammwal की है। नियमित अभ्यास के दौरान करण का हेलीकॉप्टर चीन के सीमा के पास क्रैश हो जाता है। चीनी सेना उसे भारत का जासूस समझकर गिरफ्तार कर लेती है। लंबी यातना के बाद करण वहां से भाग निकलता है। वहां से निकलकर वह पंजाब के एक कस्बे सियालकोट पहुंचता है। वहां बस स्टॉप पर उसे घर से भागी हुई एक लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra मिलती है। उसके पीछे उस इलाके के बड़े बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गुंडे लगे हैं। करण पूजा को उन गुंडों से बचाता है। अब ए के सेवेंटी फोर का दुश्मन पूजा के साथ करण भी है। करण पूजा को लेकर जंगल में भाग जाता है। ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडे जंगल में भी उसका पीछा करते हैं। यहाँ करण और ए के सेवेंटी फोर के आदमियों के बीच कई बार मुठभेड़ होती है। कई फिल्मों की तरह यहाँ भी चुप से रहने वाले करण पर बातूनी सिमरन फिदा हो जाती है। फिल्म के क्लाइमैक्स में यह दिखाया जाता है कि करण किस तरह से ए के सेवेंटी फोर को सियालकोट के चौराहे पर सारे आम फांसी देता है, जो कि अस्सी के दशक की फिल्मों जैसा लगता है। यदि खालिस अभिनय की बात की जाए तो ए के सेवेंटी फोर का किरदार निभाने वाले Jaideep Ahlawat सब पर भारी पड़े हैं। सफ़ेद आंखों वाला ऐसा इंसान जो किसी का कत्ल करते समय उसे संता बंता के जोक सुनाता है, दर्शकों को डराता भी है और हंसाता भी। फिल्म का लीड रोल करने वाले Vidyut Jammwal ने एक्शन दृश्यों में अपनी खूबी दिखाई है, ऐसा एक्शन जो रियल भी लगे और प्रभावी भी। लेकिन जहां बात अभिनय की आती है, विद्युत खामोश से हो जाते हैं। कुछ डायलॉग जो उन्हें बुलवाए गए हैं वह अच्छे होते हुए भी अपनी चमक खो देते हैं। एक गाने में भी उनका एक्शन नुमा डांस करना मजाकिया लगता है। 2009 में मिस वर्ल्ड रही Pooja Chopra की यह पहली फिल्म है। पूजा सुंदर तो लगती है पर अभिनय बिल्कुल नहीं कर पाती। अपने माँ बाप के मरने की बात वह उस अंदाज में कहती हैं जिस अंदाज और संजीदगी से लोग घर की चाबी खो जाने की बात कहते हैं। लगता है कि संवाद पूजा के मुंह में ठूंस दिए गए थे और उन्होंने बस उन्हें मुंह से किसी तरह से निकाल दिया है। फिल्म से थोड़ा बहुत इत्तेफाक रखने वाले दर्शकों को यह बार बार लगेगा कि यह निर्देशक की पहली फिल्म है। हिंदी फिल्मों में दर्जनों बार प्रयोग किए गए कई सीन उठाकर यहाँ डाल दिए गए हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब विलन की गोली से घायल हुआ हीरो दोबारा उसे बदला लेने के लिए लौटता है तो बैकग्राउंड में चढ़ता हुआ सूरज दिखाना मजाकिया और भद्दा सा लगता है। Dilip Ghosh की मजबूती एक्शन दृश्यों में दिखती है। एक्शन दृश्यों को रियल तरीके से दिखाने के अलावा दिलीप हर जगह कमज़ोर और पुरानी फिल्मों की नकल करते हुए दिखते हैं। फिल्म का अंत और उस अंत के तरीके को भांप चुके दर्शक जब फिल्म में ख़त्म होने का इंतजार करते हैं तो उसी समय आया एक आइटम सॉन्ग उन्हें इरिटेट कर देता है। दिलीप को कहां पर क्या दिखाना है यह कला भी सीखनी होगी। राहत फ़तेह अली खान द्वारा गाया गया गाना सावन बैरी सुनने में अच्छा लगता है, बाकी सारे गाने कमज़ोर और बकवास हैं। यदि आप कुछ ऐसे एक्शन सीन देखना चाहते हैं जो वाकई रियल लगे तो आप ये फिल्म ज़रूर देखें। एक्शन दृश्य के अलावा फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है। यदि एक्शन ही एक्शन देखना हो तो एक पूरी फिल्म क्यों देखें, मार्शल आर्ट क्यों ना देखें। जब हम इस फिल्म में दो घंटे से भी अधिक समय तक हड्डियों की चरमराहट और हवा में उड़ते मनुष्यों के नॉन स्टॉप दृश्यों और चीख पुकार को झेलते रहते हैं तो आखिरकार हमें समझ आता है कि वास्तव में यह एक प्रकार का निहायत ही उबाऊ मॉर्टल कॉम्बैट वीडियो गेम था, जिसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते थे, जिसमें आपके हाथ में कंसोल कभी नहीं आता और पर्दे पर दिखाई दे रहा हीरो हर बार जिंदा बच जाता है, चाहे उसे पेट में गोली लगी हो या फिर कहीं और, या फिर सिर के बल पहाड़ से नीचे क्यों ना फेंक दिया जाए। वास्तव में यह एक वीडियो गेम जैसा ही है। फिल्म का विलन अंत में हीरो से एक और मुकाबला करने को कहता है ताकि वह आखिरी लेवल पार करके आखिरकार राजकुमारी को जीत ले। निश्चित ही आखिरी स्टेज में हीरो का सीधा मुकाबला विलन से ही है, जो बिना गन उठाए मैदान में चला आता है, जबकि वह मार्शल आर्ट से भी बहुत माहिर नहीं है। लेकिन कोई गलती मत कीजिएगा, यह विलन बहुत ही खतरनाक है। जरा उसकी कहानी पर तो गौर फरमाइए। अमावस की रात को पैदा हुआ, शैतान के घर शैतान। वह अपनी आंखों की पुतलियों के बिना भी देख सकता है।
और दिलेर कोट नाम एक पंजाबी कस्बे में उसकी हुकूमत है, जहाँ वह नौजवानों को सस्ते ड्रग्स बेचता है और कस्बे के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को अपने चीफ चमचे और खास आदमी के रूप में नियुक्त कर लेता है। हीरो एक आर्मी मैन है। उसका कहना है कि वह भारत की सीमा रेखा की रक्षा कर सकता है, लेकिन उसके लिए यह ज़्यादा ज़रूरी है कि वह पहले अंदर की सफाई करे। राजनेताओं ने इस आर्मी कैप्टन के साथ बहुत बुरा किया था। वह एक रूटीन एक्सरसाइज के दौरान चीन की सरहद में दाखिल दाखिल हो जा, हो गया था। नेताओं के खुलेआम उसे पहचानने से इनकार कर दिया। अब उसे बदला लेना ही होगा। लेकिन इसी दौरान वह दिलर कोट में एक ऐसे खतरनाक डान के चुंगल से खूबसूरत लड़की को भी छुड़ा लेता है, जो महज मंझे हुए लोगों की जान लेता है और अपने शिकार को एम एम एस पढ़कर सुनाता है ताकि उसकी मौत तनिक आसान हो जाए। फिल्म में अधिकांश समय हीरो और विलन वाकी टाकी पर एक दूसरे पर जुमले जोड़ते रहते हैं। हीरोइन हीरो को हौसला दिलाती रहती है। वे जंगल में हैं और विलन के आदमी उनका पीछा कर रहे हैं। एक एक करके विलन के इन सभी आदमियों का कमज़ोर बना दिया जाता है। हिंदी फिल्मों में मुक्केबाजी की एक परंपरा रही है। मास्टर विट्ठल से लेकर धर्मेंद्र तक, उनके बेटे सनी देओल, अजय देवगन और सुनील शेट्टी तक मुक्केबाजी वाली फिल्में हमेशा से दर्शकों को अपनी ओर खींचती रही हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारे पास मुख्य धारा की एक्शन फिल्मों का पूरा लेखा जोखा नहीं है। 1988 में भी Commando नामक एक फिल्म आई थी, जिसमें मिथुन चक्रवर्ती और मंदाकिनी मुख्य भूमिकाओं में थे। इस तरह की फिल्मों में रोमांस, कॉमेडी, ड्रामा और कभी-कभी तो सस्पेंस का भी तड़का लगता रहता है। लेकिन इस फिल्म में तो शुरू से आखिर तक बस एक्शन ही एक्शन है। आज भारत में सिक्स पैक्स और बाइसेप्स के लिए जो क्रेज है, वैसा ही क्रेज 1980 के दशक में अमेरिका में अर्नाल्ड श्वार्ज़नेगर और सिल्वेस्टर स्टैलोन के दौर में हुआ करता था। वे मसल्स और सामेस के देवता कहलाते थे, लेकिन इसके बावजूद उनकी फिल्में विचारों और कहानियों से खाली नहीं होती थी। स्टैलोन तो रॉकी के लिए ऑस्कर के लिए भी नामांकित हुए थे, लेकिन इस फिल्म को एक ही पुरस्कार मिल सकता है और वह यह कि हमें सलमान खान, अक्षय कुमार जैसे 50 की उम्र की ओर बढ़ते सितारों से सप्लीमेंट्स और स्टेरॉइड्स पर पलने वाले बढ़ाते मसल्स से हमें बचा सकती है। लेकिन इस बेसिर पैर की एक्शन फिल्म के हीरो Vidyut Jammwal, जो चौंतीस साल के हैं, ने अपना काम बखूबी निभाया है। फिल्म की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि फिल्म के सारे स्टंट उन्होंने खुद बिना किसी की मदद किए किए हैं, लेकिन आप ये स्टंट घर पर मत आजमाइएगा, क्योंकि केवल विद्युत ही उन्हें कर सकते हैं। वे Commando हैं। जो लोग नहीं जानते कि Commando क्या होता है, उन्हें कर्नल बताते हैं। Commando वह होता है जिसका वजन पैंसठ किलो होता है, लेकिन जो बीस हज़ार फीट की ऊंचाई से कूद जाता है और पचास किलो वजन उठाकर साठ किलोमीटर तक दौड़ जाता है। यही वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है, यानी कि वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है।
अच्छा ऐसा क्या, तो एक काम कीजिए, Commando को लेकर एक ठीक ठाक फिल्म बनाइए, हम उसे भी देखना चाहेंगे। एक्शन फिल्म के तौर पर प्रचारित Commando का एक्शन रोमांचित करता है। Vidyut Jammwal में बिजली की गति और चकमा है। एक्शन दृश्यों में उनकी स्फूर्ति देखते ही बनती है। एक्शन पसंद करने वालों को यह फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। भारतीय सेना के Commando को खो जाने से कहानी शुरू होती है। करणवीर डोगरा यानी Vidyut Jammwal का हेलीकॉप्टर नियमित अभ्यास के दौरान क्रैश कर जाता है। करण को नी करण को चीनी सेना के जवान गिरफ्तार कर लेते हैं। वे उसे जासूस समझते हैं। चीनी कैद में निश्चित मौत से बचकर करण भागता है और भारतीय सीमा में प्रवेश कर जाता है। वह पंजाब के एक गांव पहुंचता है। वहां उसकी भिड़त अनायास कुछ गुंडों से हो जाती है। वह एक लड़की को उससे बचाता है। बाद में वह लड़की उसके पीछे पड़ जाती है कि अब आगे भी बचाओ। इस कहानी के साथ हम देख चुके होते हैं कि इलाके का बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गांव की लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra से शादी करना चाहता है। सिमरन उसके चंगुल से बचने के लिए भागी है। इसके आगे की कहानी ए के सेवेंटी फोर और करण के संघर्ष की हो जाती है। करण किसी भी तरह सिमरन को ए के सेवेंटी फोर की गिरफ्त में नहीं आने देता देना चाहता। वो अपनी Commando ट्रेनिंग का भरपूर फायदा उठाता है और ए के सेवेंटी फोर के दांत खट्टे कर देता है। फिल्म में लंबे और रोमांचक चेज सीन हैं। पहाड़, नदी, नाले और जंगल में ऐसे दृश्यों के लिए जरूरी एक्शन है। करण की ताकत और स्फूर्ति से लग जाता है कि वह ए के सेवेंटी फोर पर भारी पड़ेगा। Commando में Vidyut Jammwal के साथ Jaideep Ahlawat की तारीफ करनी होगी। दोनों के एक्शन और अदायगी पर ही पूरी फिल्म टिकी है। सिमरन फिल्म में एक्शन और चेज का कारण बनती हैं। इस भागदौड़ में सिमरन और करण का रोमांस भी हो जाता है। सिमरन की भूमिका में नई होने के बावजूद Pooja Chopra अच्छी लगती हैं। उनमें एक रवानी है। यह फिल्म शुद्ध एक्शन फिल्म है। डिसुम डिसुम डिश क्यों। चूँकि हिंदी में रोमांस किए बगैर नायक हीरो नहीं बन सकता, इसलिए फिल्म में गैर जरूरी रोमांस भी है। अब रोमांस है तो रोमांटिक गीत अनिवार्य हो जाते हैं, लेकिन Commando को रोमांटिक गाने गाते देखना उचित नहीं लगता। फिल्म के क्लाइमैक्स में करण का भाषण भी जबरदस्ती जोड़ा हुआ लगता है। निर्भीक होने के कारण का पाठ फिजूल है। Commando Movie में क्या अच्छाइयाँ हैं, आइए जानते हैं। शानदार ढंग से कोरियोग्राफ किए गए एक्शन सीक्वेंस, Vidyut Jammwal, कुछ फारुवान वन लाइनर्स और Jaideep Ahlawat का खलनायक अभिनय। क्या बुरा है। डेब्यूटेंट Pooja Chopra की जिब्रिश बकबक, ढीला प्लॉट, अंतर्निहित कहानी के लिए कम चमक उपचार और अनावश्यक आइटम गीत सिर्फ इसके लिए धराशायी हो गया। लो ब्रेक एक नहीं, अगर आपको एक्शन पसंद है तो एक बार शायद अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं। Commando को पूरी तरह से Vidyut Jammwal की फिल्म है, जो उन्हें अपनी मार्शल आर्ट प्रतिभा को अपार आत्मविश्वास और पूर्ण मात्रा के में प्रदर्शित करने के लिए मंच प्रदान करती है। यह निश्चित रूप से देखने लायक है।
ठीक ठाक आप एक पैरा Commando अधिकारी करणवीर डोंगरा यानी Vidyut Jammwal के जीवन में आ जाते हैं, जो चीनी क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जो उसे एक भारतीय जासूस के रूप में बुलाकर सिस्टम में हेरफेर करता है, जबकि उसका देश उसे और उसकी विश्वसनीयता को अस्वीकार करता है। उसके दुर्भाग्य के समानांतर जिला दलेर कोट, जो स्थानीय गुंडा ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat से परेशान है, जिसे सिमरत यानी Pooja Chopra से गहरा प्यार है। राजनीतिक लाभ और मुनाफे के कारण वह कहानी की महिला प्रेम से प्राप्त कर, कर सकता है। सिमरत भागने की कोशिश करती है और पलायनवादी करण से मिलती है, जो एके की बेड़ियों से दूर भागने में उसकी मदद करने की कसम खाता है। इसके बाद दिल्ली और इसके बाद बिल्ली और चूहे का पीछा होता है। बहुत सारे खेल नाटकों और भीषण एक्शन दृश्यों के साथ खत्म होने की लड़ाई जो सही पंच में पैक होती है। कुछ बहुत हत्यारे पंथ लेख लेख से खेल खेल में बाहर एक स्लाइस की तरह हैं। इस सब हुलाबों के बीच यह दो मुख्य पात्रों के बीच पनप रहा नरम और संकोची प्रेम है, जो पूरी तरह से एक अलग रास्ता अपनाता है, क्योंकि करण को मौत के घाट उतार दिया जाता है। क्या करण वापस आएगा और अपनी प्रेमिका को एके से बचाएगा? क्या वह सम्मान को फिर से हासिल कर पाएगा जिसका वह हकदार था, लेकिन अंततः भ्रष्ट राजनीतिक भारतीय दिमाग की उपज के हाथों खो गया। हालांकि फिल्म सहने योग्य है, एक निश्चित Vidyut Jammwal और उनके साधारण स्टंट के लिए धन्यवाद, लेकिन Commando स्क्रिप्ट के मोर्चे पर विफल रहता है क्योंकि कथा बहुत ढीली है, कम मनोरंजक कहानी और अधिकांश हिस्सों में भावनाओं की प्रचुर कमी के साथ स्क्रिप्ट को प्रमुख रूप से पसंद नहीं किया जाता। संवाद काम आते हैं और प्रभाव पैदा करते हैं। मर्दानगी लाइन से लेकर हैवी कोट और क्लिच, आदमी उठ जाता है, लाइन को नया रूप दिया गया है। विद्युत और जयदीप ने फिल्म में से अच्छी लाइनें साझा की हैं, जबकि सिमरत के माता-पिता उसकी आंखों के सामने एक दुर्घटना में बेरहमी से मारे जाते हैं। वह केवल चौड़ी आंखों से देखती है, बामुश्किल एक बार भी करुणा या हानि की भावना को जगाती है। उसके अलावा चरमोत्कर्ष जहां महिला शक्ति को फटकारने की उम्मीद थी, उच्च ऑक्टेन एक्शन दृश्यों में भारी फिल्म में Pooja Chopra के थप्पड़ गंभीर रूप से सपाट और और भी बहुत कुछ, क्योंकि वह कुछ खो देती हैं और फिर भी चारों को हंसाने का प्रबंधन करती हैं। मूर्ख या द्व्यर्थी, आप इसे इसमें से जो भी कह सकते हैं, अपचनीय है। Commando निश्चित रूप से एक One Man Army है। यहाँ जिस शख्स की बात हो रही है उसका नाम है Vidyut Jammwal. Jammwal जिन्होंने लगभग डेढ़ साल पहले पूरी ताकत से सभी का दिल लूट लिया था, अपनी विशाल प्रतिभाओं को सामने लाते हैं। इस दशक में सर्वश्रेष्ठ एक्शन प्रदर्शनों में से एक देते हैं, छतों पर चढ़ने से लेकर सरकने वाली कार की खिड़कियों से गुजरने तक। बी-टाउन के इस हंक ने रजनीकांत की स्टाइल, लेकिन बहुत अधिक फलने फूलने और दृढ़ विश्वास के साथ इसे आसान बना दिया।
स्पष्ट रूप से नया खिलाड़ी जो बॉलीवुड में उपहार में मिला है, विद्युत हर एक्शन सेट पीस के साथ दर्शकों को लुभाने में कामयाब होते हैं, जो स्पष्ट रूप से उनके लिए तैयार किया गया है और उस आश्चर्यजनक रूप से गढ़े हुए हॉट बॉडी के साथ यह एक्शन सुपरमैन यहाँ करने के लिए हैं। Pooja Chopra ठीक ठाक प्रदर्शन करती हैं, जिसमें हाईलाइट करने के लिए कुछ खास नहीं है, क्योंकि वह करीना के जब we met की पंक्तियों को ठेठ पेड़ गीत अवतार में प्रतिनिधित्व करने की कोशिश करती हैं। अपेक्षित रूप से यह बुरी तरह विफल रही। Jaideep Ahlawat खतरनाक एक के रूप में दर्शकों को एक मोहक खलनायक अभिनय के साथ चौंकाते हैं, बिना उनकी आंखों के और संता बंता के चटकुले मोड के उनका अचानक प्रकोप फिल्म की प्रफुल्लित करने वाली सामग्री को भी जोड़ता है। जाहिर तौर पर एक फिल्म Vidyut Jammwal Dilip Ghosh के लिए बनाई गई है, क्योंकि निर्देशक के पास करने के लिए बहुत कम है, क्योंकि फिल्म नाटकीय दृश्यों की तुलना में एक्शन दृश्यों पर अधिक उछाल देती है। फिर भी लड़की को बचाने और जंगल से गुंडे को भगाने के बारे में साजिश कोयला किसी को याद दिल, कोयला फिल्म की याद दिलाती है। निर्देशक द्वारा आधे अधूरे निर्देशन और अभावपूर्ण व्यवहार के सौजन्य से बहुत कम है। मनन शाह का संगीत ऐसा नहीं है कि अमिताभ शुक्ला का संपादन तेज होने के साथ साथ कुछ हिस्सों में दिलचस्प भी है। हिमाचल पंजाब सीमा के जंगली इलाकों में सेट सुजल शाह की खूबसूरत सिनेमाटोग्राफी जीवन को प्रभावित करती है और फिल्म में चमकीले व्यर्थ का फर्श करती है, स्पर्श करती है। फिर भी सोने पर सुहागा निश्चित रूप से Vidyut Jammwal और उनकी टीम द्वारा शानदार ढंग से कोरियोग्राफ और फिल्माए गए मौत को मात देने वाले एक्शन सीन और स्टंट होंगे। Vidyut Jammwal के लिए Commando देखें, क्योंकि यह एक बेजोड़ एक्शन से भरपूर प्रदर्शन के लिए अपना दिल और दिमाग लगाते हैं। आसानी से खुद को खिलाड़ी टैग के नए दावेदार के रूप में स्थापित कर लेते हैं। लेकिन अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं तो आप फिल्म को नापसंद कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास देने के लिए और कुछ नहीं है। करणवीर डोंगरा इंडियन आर्मी का Commando है और दुर्घटनावश वह चीन की सीमा में घुस जाता है। वह पकड़ा जाता है। चीनियों को यह विश्वास नहीं दिला पाता कि उसकी नीयत में कोई खोट नहीं है और यह सब अनजाने में हुआ है। चीनी सोचते हैं कि करणवीर को यदि वे भारतीय जासूस के रूप में पेश करें तो भारतीय सरकार को नीचा दिखाया जा सकता है। दूसरी ओर भारतीय समझ सरकार समझ जाती है कि करण की बात नहीं सुनी जाएगी, लिहाजा वह करण का आर्मी रिकॉर्ड मिटा देती है और उसके बावजूद उसे इनकार करती है। करण किसी तरह चीनियों को चकमा देने में सफल रहता है और लोपचा बॉर्डर से हिमाचल प्रदेश में घुसता है। किन्नौर होते हुए पठानकोट जाना चाहता है, जहां उसका बेस है। हिमाचल पंजाब बॉर्डर क्रॉस करते ही उसकी मुलाकात सिमरित से होती है। सिमरित अमरल कंवल सिंह के गुंडों से बचकर भाग रही होती है। अमृत कंवल सिंह अपने राजनीतिक लाभ के लिए किसी भी तरह सिमरित से शादी करना चाहता है। अमृत के गुंडे सिमरित का पीछा करते हुए वहां आ पहुंचते हैं। करण उन्हें चेतावनी देता है, लेकिन वे नहीं मानते। बदले में करण के हाथों उन्हें जमकर मार खानी पड़ती है। सिमरित का कहना है कि करण ने उसके लिए और मुश्किलें खड़ी कर दी हैं और जब तक वह अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करेगी तब तक करण को उसके साथ रहना होगा। सिमरित का पीछा करते हुए अमृत कंवल आ धमकता है और अंधेरिया ब्रिज पर सिमरित को करण के साथ देखता है। कोई चारा न देख सिमरत और करण पुल से नदी में छलांग लगा देते हैं, बहते हुए जंगल जा पहुँचते हैं। सिमरत की कहानी करण सुनाता है और उसकी मदद करने का आश्वासन देता है। जंगल में वे सभी बाहर निकलने की सोचते हैं, तब तक कि अमृत का गुस्सा ठंडा न पड़ जाए। दूसरी ओर अमृत उनका पीछा करना जारी रखता है। अब चूहे बिल्ली का खेल अमृत और उसके आदमी तथा सिमरत करण के बीच शुरू हो जाता है। क्या करण खतरनाक अमृत को अपने आप को ए के सेवेंटी फोर कहता है से कहता है से बचा पाएगा? यह इस फिल्म की कहानी है। Commando A one man army Dilip Ghosh द्वारा निर्देशित और Vipul Amrutlal Shah और Reliance Entertainment द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की action thriller film है। यह Commando film श्रृंखला की पहली किस्त है। फिल्म में Vidyut Jammwal, Pooja Chopra और Jaideep Ahlawat मुख्य भूमिकाओं में हैं। Jammwal जो Kalaripayattu की भारतीय मार्शल आर्ट में प्रशिक्षित हैं, फिल्म के एक्शन दृश्यों में अपने स्टंट और मार्शल आर्ट खुद करते हैं। निर्देशक, इसको निर्देशित किया था Dilip Ghosh ने और इसमें संगीत दिया था मनन शाह और प्रसाद साठे ने। इस फिल्म का बजट था 170 मिलियन और इसकी कुल कमाई हुई थी दो सौ उनहत्तर मिलियन। फिल्म करण के इर्द गिर्द घूमती है, जो एक भारतीय पैरा एस एफ कैप्टन है जो चीनी हिरासत से भाग गया था। सिमरत नाम की एक महिला से मिलता है जिसका ए के सेवेंटी फोर नाम के एक गैंगस्टर और उसके गुंडे पीछा कर रहे हैं। यह जानकर कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए सिमरत से जबरन शादी करने पर तुली हुई है, करण हस्तक्षेप करता है और उसकी रक्षा करता है क्योंकि वे जंगल में गहरे तक पीछा करते हैं, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के गुर्गों से लड़ने के लिए अपने मार्शल आर्ट युद्ध कौशल का उपयोग करता है। यह फिल्म 12 अप्रैल 2013 को नाटकीय रूप से रिलीज हुई थी। इसके बाद दो सीक्वल आए, Commando two the black money trail जो कि 2017 में आई थी और Commando थ्री जो कि 2019 में आई थी। कहानी पैरा एसएफ के कप्तान करण सिंह डोंगरा को चीनी अधिकारियों ने तब पकड़ लिया जब उसका हेलीकॉप्टर नियमित प्रशिक्षण अभ्यास के दौरान चीनी सीमा पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। करण और उसके वरिष्ठ चीनी को पूर्व की मासूमियत को समझने में असमर्थ है और चीनी भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम करने के लिए करण को जासूस के रूप में ब्रांड करने का फैसला करते हैं। यह महसूस करते हुए कि चीनी अनुपालन नहीं करेंगे, भारत सरकार ने भारतीय सेना को करण के रिकॉर्ड, पहचान को मिटाने और उसके अस्तित्व को नकारने का आदेश दिया। चीनी सेना द्वारा करण को एक साल तक प्रताड़ित किया जाता है, लेकिन बाद में चीनी सैन्य अदालत में ले जाते समय वह भाग निकलता है। वह सिमरत नाम की एक महिला से मिलता है जो खूंखार गैंगस्टर अमृत कंवल ए के सेवेंटी फोर सिंह और उसे गुंडों से भाग रही है। करण ए के सेवेंटी ए के फोर्टी सेवन के राजनेता भाई के नेतृत्व वाले गुंडों से लड़कर उसे बचाता है। वह सिमरत को उसकी सुरक्षा के लिए शहर से बाहर ले जाने का फैसला करता है, लेकिन खुद को ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडों से एक पुल पर घिरा हुआ पाता है। अधिक संख्या में और अधिक बंदूक के कारण वह सिमरत के साथ नदी में कूद जाता है।
जो बाद में बताता है कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए उससे शादी करना चाहता था। सिमरत ने खुलासा किया कि ए के सेवेंटी फोर का उसके गृह नगर पर पूरा नियंत्रण है, जहां वह डर के मारे लोहे की मुट्ठी से शासन करता है। करण सिमरत की मदद करने का फैसला करता है। ए के सेवेंटी फोर जंगल में दोनों का पीछा करने के लिए अपने संसाधनों का उपयोग करता है, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के आदमियों से लड़ने के लिए जंगल युद्ध में अपनी विशेषता का उपयोग करता है। हालांकि काफ़ी देर तक पीछा करने के बाद करण को ए के सेवेंटी फोर ने पकड़ लिया, जिससे उसे गोली मार दी और उसे एक चट्टान से नीचे फेंक दिया। फिर वह सिमरत के माता-पिता को चेतावनी के तौर पर मार देता है। गिरने से बचने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को पीछे चला जाता है। अपने गुर्गों और चीनी द्वारा भेजे गए थेबा नाम के एक हत्यारे का मुकाबला करने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को हरा देता है और सिमरत को बचा लेता है। करण पकड़े गए ए के सेवेंटी फोर को शहर के चौराहे पर ले जाता है, जहां ए के सेवेंटी फोर की जेब में मौजूद पुलिस द्वारा उसे लगभग नाकाम कर दिया जाता है, लेकिन समय रहते अपने पूर्व वरिष्ठ अधिकारी कर्नल द्वारा बचा लिया जाता है। लेकिन सिन्हा करण ए के सेवेंटी फोर को लटकाने और मारने के लिए आगे बढ़ता है। करण फिर शहर के लोगों को निडर होने और ए के सेवेंटी फोर जैसे लोगों से नहीं डरने के लिए कहता है, जो डर से शासन करते हैं। करण खुद को कर्नल सिन्हा के सामने आत्मसमर्पण कर देता है, जहां वह सिमरत को अपना असली नाम बताता है और वापस आने का वादा करता है। Vidyut Jammwal, जिसने कप्तान करणवीर यानी करण सिंह डोगरा के पैरा एसएस के रूप में रोल निभाया है। पूजा हेगड़े जो कि सिमरत कौर के रूप में रोल निभाया है। Jaideep Ahlawat अमृत जो कि एक फोर्टी सब forty four seventy four colonel के रूप में एक खूंखार गैंगस्टर के रूप में भूमिका निभाई है। अगर बात करें इसके संगीत की तो Commando का साउंड ट्रैक एल्बम 28 मार्च 2013 को लोकप्रिय डिजिटल संगीत प्लेटफॉर्म आईट्यून्स और अमेजन पर डिजिटल डाउनलोड के रूप में जारी किया गया था। इसमें पाँच मूल ट्रैक शामिल थे। संगीत मन्नान शाह द्वारा रचित था, जिसके बोल मयूरपुरी द्वारा लिखे गए थे, जबकि पृष्ठभूमि स्कोर प्रसाद सस्ते द्वारा बनाया गया था। इस फिल्म में कुल चार गाने थे, लट जवान, सावन बैरी, मुंगडा और लीना देना, जिसे गाया था ध्रुव संसारी, राहत फतेह अली खान, सुनिधि चौहान और दलेर मेहंदी ने। रिलीज होने पर Commando ने आलोचकों से मिश्रित सकारात्मक समीक्षा प्राप्त की। रिव्यू बोल डॉट कॉम पर इसे प्रमुख साइटों के औसत समीक्षा लेकर थ्री आउट ऑफ फाइव मिला, जबकि बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने Commando को पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और कहा, एक हाई वोल्टेज एक्शन फेयर जो रसिक यानी स्पंदित और कुछ एड्रेनालाईन पंपिंग स्टंट के साथ पैक किया गया है। The times of India की मीना अय्यर ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार देकर यह टिप्पणी की कि युगों में पहली बार एक्शन सीन पूरी तरह से कायल है। इंडियन एक्सप्रेस की सुभा गुप्ता ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और सम्मानित किया गया, यह देखते हुए कि एक एक्शन फिल्म में गीत और नृत्य के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। इसमें कोई दिमाग नहीं है। इसमें एक कहानी भी है जो चरमराती है। इन परेशानियों को कम करते हुए यह एक शुद्ध एड्रेनालाईन रश होता है। एनडीटीवी के सैबल चटर्जी ने इसे पाँच में से दो स्टार दिए और टिप्पणी की कि Commando में स्पष्ट रूप से डाले गए सभी बहादुर तकनीकी प्रयासों के बावजूद अंतिम परिणाम पर्याप्त रूप से सम्मोहक नहीं है। इन डॉट कॉम की अलीसा कोएल्हो ने यह कहते हुए फिल्म को 2.5 स्टार दिए, Commando one man army one man show है, जहां विद्युत अपना सारा भार अपने कंधों पर उठाते हैं। फिल्म ने अपने शुरुआती दिन में लगभग 35 मिलियन की कमाई की। फिल्म ने अपने पहले सप्ताहांत में 113 मिलियन की कमाई की। अपने पहले सप्ताहांत में इसने लगभग एक सौ तिहत्तर मिलियन रुपये कमाए और सिंगल स्क्रीन में अच्छा व्यवसाय किया। नामलेस मीडिया फिल्म के जर्मन वितरक ने अगस्त 2019 में चार सीमित संस्करण मीडिया पुस्तकें जारी की, जिसमें मूल अनकट संस्करण के अलावा एक पूर्ण एक्शन संस्करण शामिल था। इस वैकल्पिक कट के गाने और इंटरमिशन यार्ड को हटा दिया जाता है। फिल्म की सफलता के बाद इसे दो सीक्वल प्राप्त हुए। Commando टू शीर्षक पहली वाली फिल्म 2017 में रिलीज हुई थी, जबकि Commando थ्री 2019 में रिलीज हुई थी। Commando a one man army शायद रियल से लगने वाले कुछ एक्शन सीन हटा दिए जाएं तो यह एक रीजनल सिनेमा की दोयम दर्जे जैसी वाली फिल्म हो जाएगी। फिल्म की एकमात्र खूबसूरती उसका एक्शन है। इस एक्शन को कंप्यूटर या ग्राफिक्स डिजाइन के जरिए नहीं, बल्कि रियल तरीके से शूट किया गया है। लगता है कि वाकई में कोई आदमी 10-20 गुंडों को पीट रहा है। इस एक्शन दृश्यों के अलावा यह फिल्म अपनी कहानी, उसे कहने के अंदाज और अभिनय तीनों ही क्षेत्रों में बुरी तरह से मात खाती है। फिल्म में जो बातें फ्लैशबैक में होनी चाहिए, वहां से यह फिल्म शुरू होती है। फिल्म में घटनाओं को दिखाने का सीक्वेंस भी फिल्मी न होकर एक अपराध समाचार जैसा सपाट लगता है। फिल्म में लीड रोल कर रहे Vidyut Jammwal एक्शन दृश्यों में जितने अच्छे और सहज लगते हैं, अभिनय करने के मामले में उतने ही कमजोर और बनावटी। फिल्म एक्शन दृश्यों पर इतनी आश्रित है कि गानों में भी विद्युत डांस नहीं बल्कि एक्शन कर रहे होते हैं। कोई भी फिल्म कुछ अच्छे दृश्यों का कोलाज बनकर अच्छी नहीं बनाई जा सकती। यह बात फिल्म के निर्देशक Dilip Ghosh को अंत तक समझ में नहीं आती। यह कहानी भारतीय सेना के Commando करण यानी Vidyut Jammwal की है। नियमित अभ्यास के दौरान करण का हेलीकॉप्टर चीन के सीमा के पास क्रैश हो जाता है। चीनी सेना उसे भारत का जासूस समझकर गिरफ्तार कर लेती है। लंबी यातना के बाद करण वहां से भाग निकलता है। वहां से निकलकर वह पंजाब के एक कस्बे सियालकोट पहुंचता है। वहां बस स्टॉप पर उसे घर से भागी हुई एक लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra मिलती है। उसके पीछे उस इलाके के बड़े बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गुंडे लगे हैं। करण पूजा को उन गुंडों से बचाता है। अब ए के सेवेंटी फोर का दुश्मन पूजा के साथ करण भी है। करण पूजा को लेकर जंगल में भाग जाता है। ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडे जंगल में भी उसका पीछा करते हैं। यहाँ करण और ए के सेवेंटी फोर के आदमियों के बीच कई बार मुठभेड़ होती है। कई फिल्मों की तरह यहाँ भी चुप से रहने वाले करण पर बातूनी सिमरन फिदा हो जाती है। फिल्म के क्लाइमैक्स में यह दिखाया जाता है कि करण किस तरह से ए के सेवेंटी फोर को सियालकोट के चौराहे पर सारे आम फांसी देता है, जो कि अस्सी के दशक की फिल्मों जैसा लगता है। यदि खालिस अभिनय की बात की जाए तो ए के सेवेंटी फोर का किरदार निभाने वाले Jaideep Ahlawat सब पर भारी पड़े हैं। सफ़ेद आंखों वाला ऐसा इंसान जो किसी का कत्ल करते समय उसे संता बंता के जोक सुनाता है, दर्शकों को डराता भी है और हंसाता भी। फिल्म का लीड रोल करने वाले Vidyut Jammwal ने एक्शन दृश्यों में अपनी खूबी दिखाई है, ऐसा एक्शन जो रियल भी लगे और प्रभावी भी। लेकिन जहां बात अभिनय की आती है, विद्युत खामोश से हो जाते हैं। कुछ डायलॉग जो उन्हें बुलवाए गए हैं वह अच्छे होते हुए भी अपनी चमक खो देते हैं। एक गाने में भी उनका एक्शन नुमा डांस करना मजाकिया लगता है। 2009 में मिस वर्ल्ड रही Pooja Chopra की यह पहली फिल्म है। पूजा सुंदर तो लगती है पर अभिनय बिल्कुल नहीं कर पाती। अपने माँ बाप के मरने की बात वह उस अंदाज में कहती हैं जिस अंदाज और संजीदगी से लोग घर की चाबी खो जाने की बात कहते हैं। लगता है कि संवाद पूजा के मुंह में ठूंस दिए गए थे और उन्होंने बस उन्हें मुंह से किसी तरह से निकाल दिया है। फिल्म से थोड़ा बहुत इत्तेफाक रखने वाले दर्शकों को यह बार बार लगेगा कि यह निर्देशक की पहली फिल्म है। हिंदी फिल्मों में दर्जनों बार प्रयोग किए गए कई सीन उठाकर यहाँ डाल दिए गए हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब विलन की गोली से घायल हुआ हीरो दोबारा उसे बदला लेने के लिए लौटता है तो बैकग्राउंड में चढ़ता हुआ सूरज दिखाना मजाकिया और भद्दा सा लगता है। Dilip Ghosh की मजबूती एक्शन दृश्यों में दिखती है। एक्शन दृश्यों को रियल तरीके से दिखाने के अलावा दिलीप हर जगह कमज़ोर और पुरानी फिल्मों की नकल करते हुए दिखते हैं। फिल्म का अंत और उस अंत के तरीके को भांप चुके दर्शक जब फिल्म में ख़त्म होने का इंतजार करते हैं तो उसी समय आया एक आइटम सॉन्ग उन्हें इरिटेट कर देता है। दिलीप को कहां पर क्या दिखाना है यह कला भी सीखनी होगी। राहत फ़तेह अली खान द्वारा गाया गया गाना सावन बैरी सुनने में अच्छा लगता है, बाकी सारे गाने कमज़ोर और बकवास हैं। यदि आप कुछ ऐसे एक्शन सीन देखना चाहते हैं जो वाकई रियल लगे तो आप ये फिल्म ज़रूर देखें। एक्शन दृश्य के अलावा फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है। यदि एक्शन ही एक्शन देखना हो तो एक पूरी फिल्म क्यों देखें, मार्शल आर्ट क्यों ना देखें। जब हम इस फिल्म में दो घंटे से भी अधिक समय तक हड्डियों की चरमराहट और हवा में उड़ते मनुष्यों के नॉन स्टॉप दृश्यों और चीख पुकार को झेलते रहते हैं तो आखिरकार हमें समझ आता है कि वास्तव में यह एक प्रकार का निहायत ही उबाऊ मॉर्टल कॉम्बैट वीडियो गेम था, जिसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते थे, जिसमें आपके हाथ में कंसोल कभी नहीं आता और पर्दे पर दिखाई दे रहा हीरो हर बार जिंदा बच जाता है, चाहे उसे पेट में गोली लगी हो या फिर कहीं और, या फिर सिर के बल पहाड़ से नीचे क्यों ना फेंक दिया जाए। वास्तव में यह एक वीडियो गेम जैसा ही है। फिल्म का विलन अंत में हीरो से एक और मुकाबला करने को कहता है ताकि वह आखिरी लेवल पार करके आखिरकार राजकुमारी को जीत ले। निश्चित ही आखिरी स्टेज में हीरो का सीधा मुकाबला विलन से ही है, जो बिना गन उठाए मैदान में चला आता है, जबकि वह मार्शल आर्ट से भी बहुत माहिर नहीं है। लेकिन कोई गलती मत कीजिएगा, यह विलन बहुत ही खतरनाक है। जरा उसकी कहानी पर तो गौर फरमाइए। अमावस की रात को पैदा हुआ, शैतान के घर शैतान। वह अपनी आंखों की पुतलियों के बिना भी देख सकता है।
और दिलेर कोट नाम एक पंजाबी कस्बे में उसकी हुकूमत है, जहाँ वह नौजवानों को सस्ते ड्रग्स बेचता है और कस्बे के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को अपने चीफ चमचे और खास आदमी के रूप में नियुक्त कर लेता है। हीरो एक आर्मी मैन है। उसका कहना है कि वह भारत की सीमा रेखा की रक्षा कर सकता है, लेकिन उसके लिए यह ज़्यादा ज़रूरी है कि वह पहले अंदर की सफाई करे। राजनेताओं ने इस आर्मी कैप्टन के साथ बहुत बुरा किया था। वह एक रूटीन एक्सरसाइज के दौरान चीन की सरहद में दाखिल दाखिल हो जा, हो गया था। नेताओं के खुलेआम उसे पहचानने से इनकार कर दिया। अब उसे बदला लेना ही होगा। लेकिन इसी दौरान वह दिलर कोट में एक ऐसे खतरनाक डान के चुंगल से खूबसूरत लड़की को भी छुड़ा लेता है, जो महज मंझे हुए लोगों की जान लेता है और अपने शिकार को एम एम एस पढ़कर सुनाता है ताकि उसकी मौत तनिक आसान हो जाए। फिल्म में अधिकांश समय हीरो और विलन वाकी टाकी पर एक दूसरे पर जुमले जोड़ते रहते हैं। हीरोइन हीरो को हौसला दिलाती रहती है। वे जंगल में हैं और विलन के आदमी उनका पीछा कर रहे हैं। एक एक करके विलन के इन सभी आदमियों का कमज़ोर बना दिया जाता है। हिंदी फिल्मों में मुक्केबाजी की एक परंपरा रही है। मास्टर विट्ठल से लेकर धर्मेंद्र तक, उनके बेटे सनी देओल, अजय देवगन और सुनील शेट्टी तक मुक्केबाजी वाली फिल्में हमेशा से दर्शकों को अपनी ओर खींचती रही हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारे पास मुख्य धारा की एक्शन फिल्मों का पूरा लेखा जोखा नहीं है। 1988 में भी Commando नामक एक फिल्म आई थी, जिसमें मिथुन चक्रवर्ती और मंदाकिनी मुख्य भूमिकाओं में थे। इस तरह की फिल्मों में रोमांस, कॉमेडी, ड्रामा और कभी-कभी तो सस्पेंस का भी तड़का लगता रहता है। लेकिन इस फिल्म में तो शुरू से आखिर तक बस एक्शन ही एक्शन है। आज भारत में सिक्स पैक्स और बाइसेप्स के लिए जो क्रेज है, वैसा ही क्रेज 1980 के दशक में अमेरिका में अर्नाल्ड श्वार्ज़नेगर और सिल्वेस्टर स्टैलोन के दौर में हुआ करता था। वे मसल्स और सामेस के देवता कहलाते थे, लेकिन इसके बावजूद उनकी फिल्में विचारों और कहानियों से खाली नहीं होती थी। स्टैलोन तो रॉकी के लिए ऑस्कर के लिए भी नामांकित हुए थे, लेकिन इस फिल्म को एक ही पुरस्कार मिल सकता है और वह यह कि हमें सलमान खान, अक्षय कुमार जैसे 50 की उम्र की ओर बढ़ते सितारों से सप्लीमेंट्स और स्टेरॉइड्स पर पलने वाले बढ़ाते मसल्स से हमें बचा सकती है। लेकिन इस बेसिर पैर की एक्शन फिल्म के हीरो Vidyut Jammwal, जो चौंतीस साल के हैं, ने अपना काम बखूबी निभाया है। फिल्म की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि फिल्म के सारे स्टंट उन्होंने खुद बिना किसी की मदद किए किए हैं, लेकिन आप ये स्टंट घर पर मत आजमाइएगा, क्योंकि केवल विद्युत ही उन्हें कर सकते हैं। वे Commando हैं। जो लोग नहीं जानते कि Commando क्या होता है, उन्हें कर्नल बताते हैं। Commando वह होता है जिसका वजन पैंसठ किलो होता है, लेकिन जो बीस हज़ार फीट की ऊंचाई से कूद जाता है और पचास किलो वजन उठाकर साठ किलोमीटर तक दौड़ जाता है। यही वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है, यानी कि वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है। अच्छा, ऐसा क्या? तो एक काम कीजिए, Commando को लेकर एक ठीक ठाक फिल्म बनाइए, हम उसे भी देखना चाहेंगे। एक्शन फिल्म के तौर पर प्रचारित Commando का एक्शन रोमांचित करता है। Vidyut Jammwal में बिजली की गति और चकमा है।
एक्शन दृश्यों में उनकी स्फूर्ति देखते ही बनती है। एक्शन पसंद करने वालों को यह फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। भारतीय सेना के Commando को खो जाने से कहानी शुरू होती है। करणवीर डोगरा यानी Vidyut Jammwal का हेलीकॉप्टर नियमित अभ्यास के दौरान क्रैश कर जाता है। करण को नी करण को चीनी सेना के जवान गिरफ्तार कर लेते हैं। वे उसे जासूस समझते हैं। चीनी कैद में निश्चित मौत से बचकर करण भागता है और भारतीय सीमा में प्रवेश कर जाता है। वह पंजाब के एक गांव पहुंचता है। वहां उसकी भिड़त अनायास कुछ गुंडों से हो जाती है। वह एक लड़की को उससे बचाता है। बाद में वह लड़की उसके पीछे पड़ जाती है कि अब आगे भी बचाओ। इस कहानी के साथ हम देख चुके होते हैं कि इलाके का बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गांव की लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra से शादी करना चाहता है। सिमरन उसके चंगुल से बचने के लिए भागी है। इसके आगे की कहानी ए के सेवेंटी फोर और करण के संघर्ष की हो जाती है। करण किसी भी तरह सिमरन को ए के सेवेंटी फोर की गिरफ्त में नहीं आने देता देना चाहता। वो अपनी Commando ट्रेनिंग का भरपूर फायदा उठाता है और ए के सेवेंटी फोर के दांत खट्टे कर देता है। फिल्म में लंबे और रोमांचक चेज सीन हैं। पहाड़, नदी, नाले और जंगल में ऐसे दृश्यों के लिए जरूरी एक्शन है। करण की ताकत और स्फूर्ति से लग जाता है कि वह ए के सेवेंटी फोर पर भारी पड़ेगा। Commando में Vidyut Jammwal के साथ Jaideep Ahlawat की तारीफ करनी होगी। दोनों के एक्शन और अदायगी पर ही पूरी फिल्म टिकी है। सिमरन फिल्म में एक्शन और चेज का कारण बनती हैं। इस भागदौड़ में सिमरन और करण का रोमांस भी हो जाता है। सिमरन की भूमिका में नई होने के बावजूद Pooja Chopra अच्छी लगती हैं। उनमें एक रवानी है। यह फिल्म शुद्ध एक्शन फिल्म है। डिसुम डिसुम डिश क्यों। चूँकि हिंदी में रोमांस किए बगैर नायक हीरो नहीं बन सकता, इसलिए फिल्म में गैर जरूरी रोमांस भी है। अब रोमांस है तो रोमांटिक गीत अनिवार्य हो जाते हैं, लेकिन Commando को रोमांटिक गाने गाते देखना उचित नहीं लगता। फिल्म के क्लाइमैक्स में करण का भाषण भी जबरदस्ती जोड़ा हुआ लगता है। निर्भीक होने के कारण का पाठ फिजूल है। Commando Movie में क्या अच्छाइयाँ हैं, आइए जानते हैं। शानदार ढंग से कोरियोग्राफ किए गए एक्शन सीक्वेंस, Vidyut Jammwal, कुछ फारुवान वन लाइनर्स और Jaideep Ahlawat का खलनायक अभिनय। क्या बुरा है। डेब्यूटेंट Pooja Chopra की जिब्रिश बकबक, ढीला प्लॉट, अंतर्निहित कहानी के लिए कम चमक उपचार और अनावश्यक आइटम गीत सिर्फ इसके लिए धराशायी हो गया। लो ब्रेक एक नहीं, अगर आपको एक्शन पसंद है तो एक बार शायद अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं। Commando को पूरी तरह से Vidyut Jammwal की फिल्म है, जो उन्हें अपनी मार्शल आर्ट प्रतिभा को अपार आत्मविश्वास और पूर्ण मात्रा के में प्रदर्शित करने के लिए मंच प्रदान करती है। यह निश्चित रूप से देखने लायक है। ठीक ठाक आप एक पैरा Commando अधिकारी करणवीर डोंगरा यानी Vidyut Jammwal के जीवन में आ जाते हैं, जो चीनी क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जो उसे एक भारतीय जासूस के रूप में बुलाकर सिस्टम में हेरफेर करता है, जबकि उसका देश उसे और उसकी विश्वसनीयता को अस्वीकार करता है। उसके दुर्भाग्य के समानांतर जिला दलेर कोट, जो स्थानीय गुंडा ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat से परेशान है, जिसे सिमरत यानी Pooja Chopra से गहरा प्यार है। राजनीतिक लाभ और मुनाफे के कारण वह कहानी की महिला प्रेम से प्राप्त कर, कर सकता है। सिमरत भागने की कोशिश करती है और पलायनवादी करण से मिलती है, जो एके की बेड़ियों से दूर भागने में उसकी मदद करने की कसम खाता है। इसके बाद दिल्ली और इसके बाद बिल्ली और चूहे का पीछा होता है। बहुत सारे खेल नाटकों और भीषण एक्शन दृश्यों के साथ खत्म होने की लड़ाई जो सही पंच में पैक होती है। कुछ बहुत हत्यारे पंथ लेख लेख से खेल खेल में बाहर एक स्लाइस की तरह हैं। इस सब हुलाबों के बीच यह दो मुख्य पात्रों के बीच पनप रहा नरम और संकोची प्रेम है, जो पूरी तरह से एक अलग रास्ता अपनाता है, क्योंकि करण को मौत के घाट उतार दिया जाता है। क्या करण वापस आएगा और अपनी प्रेमिका को एके से बचाएगा? क्या वह सम्मान को फिर से हासिल कर पाएगा जिसका वह हकदार था, लेकिन अंततः भ्रष्ट राजनीतिक भारतीय दिमाग की उपज के हाथों खो गया। हालाँकि फिल्म सहने योग्य है, एक निश्चित Vidyut Jammwal और उनके साधारण स्टंट के लिए धन्यवाद, लेकिन Commando स्क्रिप्ट के मोर्चे पर विफल रहता है क्योंकि कथा बहुत ढीली है। कम मनोरंजक कहानी और अधिकांश हिस्सों में भावनाओं की प्रचुर कमी के साथ स्क्रिप्ट को प्रमुख रूप से पसंद नहीं किया जाता। संवाद काम आते हैं और प्रभाव पैदा करते हैं। मर्दानगी लाइन से लेकर हैवी कोट और क्लिच, आदमी उठ जाता है। लाइन को नया रूप दिया गया है। विद्युत और जयदीप ने फिल्म में से अच्छी लाइनें साझा की हैं, जबकि सिमरत के माता-पिता उसकी आँखों के सामने एक दुर्घटना में बेरहमी से मारे जाते हैं। वह केवल चौड़ी आँखों से देखती है, बामुश्किल एक बार भी करुणा या हानि की भावना को जगाती है। उसके अलावा चरमोत्कर्ष जहाँ महिला शक्ति को फटकारने की उम्मीद थी, उच्च ऑक्टेन एक्शन दृश्यों में भारी फिल्म में Pooja Chopra के थप्पड़ गंभीर रूप से सपाट और और भी बहुत कुछ, क्योंकि वह कुछ खो देती हैं और फिर भी चारों को हंसाने का प्रबंधन करती हैं। मूर्ख या द्व्यर्थी आप इसे इसमें से जो भी कह सकते हैं अपचनीय है। Commando निश्चित रूप से एक One Man Army है। यहाँ जिस शख्स की बात हो रही है उसका नाम है Vidyut Jammwal. Jammwal जिन्होंने लगभग डेढ़ साल पहले पूरी ताकत से सभी का दिल लूट लिया था, अपनी विशाल प्रतिभाओं को सामने लाते हैं। इस दशक में सर्वश्रेष्ठ एक्शन प्रदर्शनों में से एक देते हैं। छतों पर चढ़ने से लेकर सरकने वाली कार की खिड़कियों से गुजरने तक, बी-टाउन के इस हंक ने रजनीकांत की स्टाइल, लेकिन बहुत अधिक फलने फूलने और दृढ़ विश्वास के साथ इसे आसान बना दिया। स्पष्ट रूप से नया खिलाड़ी जो बॉलीवुड में उपहार में मिला है, विद्युत हर एक्शन सेट पीस के साथ दर्शकों को लुभाने में कामयाब होते हैं, जो स्पष्ट रूप से उनके लिए तैयार किया गया है। और उस आश्चर्यजनक रूप से गढ़े हुए हॉट बॉडी के साथ यह एक्शन सुपरमैन यहाँ करने के लिए हैं। Pooja Chopra ठीक ठाक प्रदर्शन करती हैं, जिसमें हाईलाइट करने के लिए कुछ खास नहीं है, क्योंकि वह करीना के जब we met की पंक्तियों को ठेठ पेड़ गीत अवतार में प्रतिनिधित्व करने की कोशिश करती हैं।
अपेक्षित रूप से यह बुरी तरह विफल रही। Jaideep Ahlawat खतरनाक एके के रूप में दर्शकों को एक मोहक खलनायक अभिनय के साथ चौंकाते हैं। बिना उनकी आँखों के और संता बंता के चटकुले मोड के उनका अचानक प्रकोप फिल्म की प्रफुल्लित करने वाली सामग्री को भी जोड़ता है। जाहिर तौर पर एक फिल्म Vidyut Jammwal Dilip Ghosh के लिए बनाई गई है, क्योंकि निर्देशक के पास करने के लिए बहुत कम है, क्योंकि फिल्म नाटकीय दृश्यों की तुलना में एक्शन दृश्यों पर अधिक उछाल देती है। फिर भी लड़की को बचाने और जंगल से गुंडे को भगाने के बारे में साजिश कोयला किसी को याद दिल, कोयला फिल्म की याद दिलाती है। निर्देशक द्वारा आधे अधूरे निर्देशन और अभावपूर्ण व्यवहार के सौजन्य से बहुत कम है। मनन शाह का संगीत ऐसा नहीं है कि अमिताभ शुक्ला का संपादन तेज होने के साथ साथ कुछ हिस्सों में दिलचस्प भी है। हिमाचल पंजाब सीमा के जंगली इलाकों में सेट सुजल शाह की खूबसूरत सिनेमाटोग्राफी जीवन को प्रभावित करती है और फिल्म में चमकीले व्यर्थ का फर्श करती है, स्पर्श करती है। फिर भी सोने पर सुहागा निश्चित रूप से Vidyut Jammwal और उनकी टीम द्वारा शानदार ढंग से कोरियोग्राफ और फिल्माए गए मौत को मात देने वाले एक्शन सीन और स्टंट होंगे। Vidyut Jammwal के लिए Commando देखें, क्योंकि यह एक बेजोड़ एक्शन से भरपूर प्रदर्शन के लिए अपना दिल और दिमाग लगाते हैं। आसानी से खुद को खिलाड़ी टैग के नए दावेदार के रूप में स्थापित कर लेते हैं। लेकिन अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं तो आप फिल्म को नापसंद कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास देने के लिए और कुछ नहीं है। करणवीर डोंगरा इंडियन आर्मी का Commando है और दुर्घटनावश वह चीन की सीमा में घुस जाता है। वह पकड़ा जाता है। चीनियों को यह विश्वास नहीं दिला पाता कि उसकी नीयत में कोई खोट नहीं है और यह सब अनजाने में हुआ है। चीनी सोचते हैं कि करणवीर को यदि वे भारतीय जासूस के रूप में पेश करें तो भारतीय सरकार को नीचा दिखाया जा सकता है। दूसरी ओर भारतीय समझ सरकार समझ जाती है कि करण की बात नहीं सुनी जाएगी, लिहाजा वह करण का आर्मी रिकॉर्ड मिटा देती है और उसके बावजूद उसे इनकार करती है। करण किसी तरह चीनियों को चकमा देने में सफल रहता है और लोपचा बॉर्डर से हिमाचल प्रदेश में घुसता है। किन्नौर होते हुए पठानकोट जाना चाहता है, जहां उसका बेस है। हिमाचल पंजाब बॉर्डर क्रॉस करते ही उसकी मुलाकात सिमरित से होती है। सिमरित अमरल कंवल सिंह के गुंडों से बचकर भाग रही होती है। अमृत कंवल सिंह अपने राजनीतिक लाभ के लिए किसी भी तरह सिमरित से शादी करना चाहता है। अमृत के गुंडे सिमरित का पीछा करते हुए वहां आ पहुंचते हैं। करण उन्हें चेतावनी देता है, लेकिन वे नहीं मानते। बदले में करण के हाथों उन्हें जमकर मार खानी पड़ती है। सिमरित का कहना है कि करण ने उसके लिए और मुश्किलें खड़ी कर दी हैं और जब तक वह अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करेगी तब तक करण को उसके साथ रहना होगा। सिमरित का पीछा करते हुए अमृत कंवल आ धमकता है और अंधेरिया ब्रिज पर सिमरित को करण के साथ देखता है। कोई चारा न देख सिमरित और करण पुल से नदी में छलांग लगा देते हैं, बहते हुए जंगल जा पहुंचते हैं। सिमरित की कहानी करण सुनाता है और उसकी मदद करने का आश्वासन देता है। जंगल में वे सभी बाहर निकलने की सोचते हैं, तब तक कि अमृत का गुस्सा ठंडा न पड़ जाए। दूसरी ओर अमृत उनका पीछा करना जारी रखता है। अब चूहे बिल्ली का खेल अमृत और उसके आदमी तथा सिमरित करण के बीच शुरू हो जाता है। क्या करण खतरनाक अमृत को अपने आप को ए के सेवेंटी फोर कहता है से कहता है से बचा पाएगा? यह इस फिल्म की कहानी है। Commando A one man army Dilip Ghosh द्वारा निर्देशित और Vipul Amrutlal Shah और Reliance Entertainment द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की action thriller film है। यह Commando film श्रृंखला की पहली किस्त है। फिल्म में Vidyut Jammwal, Pooja Chopra और Jaideep Ahlawat मुख्य भूमिकाओं में हैं। Jammwal जो Kalaripayattu की भारतीय मार्शल आर्ट में प्रशिक्षित हैं, फिल्म के एक्शन दृश्यों में अपने स्टंट और मार्शल आर्ट खुद करते हैं। निर्देशक, इसको निर्देशित किया था Dilip Ghosh ने और इसमें संगीत दिया था मनन शाह और प्रसाद साठे ने। इस फिल्म का बजट था 170 मिलियन और इसकी कुल कमाई हुई थी दो सौ उनहत्तर मिलियन। फिल्म करण के इर्द गिर्द घूमती है, जो एक भारतीय पैरा एस एफ कैप्टन है जो चीनी हिरासत से भाग गया था। सिमरित नाम की एक महिला से मिलता है जिसका ए के सेवेंटी फोर नाम के एक गैंगस्टर और उसके गुंडे पीछा कर रहे हैं। यह जानकर कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए सिमरित से जबरन शादी करने पर तुली हुई है, करण हस्तक्षेप करता है और उसकी रक्षा करता है क्योंकि वे जंगल में गहरे तक पीछा करते हैं, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के गुर्गों से लड़ने के लिए अपने मार्शल आर्ट युद्ध कौशल का उपयोग करता है। यह फिल्म 12 अप्रैल 2013 को नाटकीय रूप से रिलीज हुई थी। इसके बाद दो सीक्वल आए, Commando two the black money trail जो कि 2017 में आई थी और Commando थ्री जो कि 2019 में आई थी। कहानी पैरा एसएफ के कप्तान करण सिंह डोंगरा को चीनी अधिकारियों ने तब पकड़ लिया जब उसका हेलीकॉप्टर नियमित प्रशिक्षण अभ्यास के दौरान चीनी सीमा पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। करण और उसके वरिष्ठ चीनी को पूर्व की मासूमियत को समझने में असमर्थ है और चीनी भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम करने के लिए करण को जासूस के रूप में ब्रांड करने का फैसला करते हैं। यह महसूस करते हुए कि चीनी अनुपालन नहीं करेंगे, भारत सरकार ने भारतीय सेना को करण के रिकॉर्ड, पहचान को मिटाने और उसके अस्तित्व को नकारने का आदेश दिया। चीनी सेना द्वारा करण को एक साल तक प्रताड़ित किया जाता है, लेकिन बाद में चीनी सैन्य अदालत में ले जाते समय वह भाग निकलता है। वह सिमरत नाम की एक महिला से मिलता है जो खूंखार गैंगस्टर अमृत कंवल ए के सेवेंटी फोर सिंह और उसे गुंडों से भाग रही है। करण ए के सेवेंटी ए के फोर्टी सेवन के राजनेता भाई के नेतृत्व वाले गुंडों से लड़कर उसे बचाता है। वह सिमरत को उसकी सुरक्षा के लिए शहर से बाहर ले जाने का फैसला करता है, लेकिन खुद को ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडों से एक पुल पर घिरा हुआ पाता है। अधिक संख्या में और अधिक बंदूक के कारण वह सिमरत के साथ नदी में कूद जाता है, दो जो बाद में बताता है कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए उससे शादी करना चाहता था। सिमरत ने खुलासा किया कि ए के सेवेंटी फोर का उसके गृह नगर पर पूरा नियंत्रण है, जहां वह डर के मारे लोहे की मुट्ठी से शासन करता है। करण सिमरत की मदद करने का फैसला करता है। ए के सेवेंटी फोर जंगल में दोनों का पीछा करने के लिए अपने संसाधनों का उपयोग करता है, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के आदमियों से लड़ने के लिए जंगल युद्ध में अपनी विशेषता का उपयोग करता है। हालाँकि काफ़ी देर तक पीछा करने के बाद करण को ए के सेवेंटी फोर ने पकड़ लिया, जिससे उसे गोली मार दी और उसे एक चट्टान से नीचे फेंक दिया। फिर वह सिमरित के माता पिता को चेतावनी के तौर पर मार देता है। गिरने से बचने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को पीछे चला जाता है। अपने गुर्गों और चीनी द्वारा भेजे गए थेबा नाम के एक हत्यारे का मुकाबला करने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को हरा देता है और सिमरित को बचा लेता है। करण पकड़े गए ए के सेवेंटी फोर को शहर के चौराहे पर ले जाता है, जहां ए के सेवेंटी फोर की जेब में मौजूद पुलिस द्वारा उसे लगभग नाकाम कर दिया जाता है, लेकिन समय रहते अपने पूर्व वरिष्ठ अधिकारी कर्नल द्वारा बचा लिया जाता है। लेकिन सिन्हा करण ए के सेवेंटी फोर को लटकाने और मारने के लिए आगे बढ़ता है। करण फिर शहर के लोगों को निडर होने और ए के सेवेंटी फोर जैसे लोगों से नहीं डरने के लिए कहता है, जो डर से शासन करते हैं। करण खुद को कर्नल सिन्हा के सामने आत्मसमर्पण कर देता है, जहां वह सिमरित को अपना असली नाम बताता है और वापस आने का वादा करता है। Vidyut Jammwal, जिसने कप्तान करणवीर यानी करण सिंह डोगरा के पैरा एसएस के रूप में रोल निभाया है। पूजा हेगड़े जो कि सिमरित कौर के रूप में रोल निभाया है। Jaideep Ahlawat अमृत जो कि एक फोर्टी सब forty four seventy four colonel के रूप में एक खूंखार गैंगस्टर के रूप में भूमिका निभाई है। अगर बात करें इसके संगीत की तो Commando का साउंड ट्रैक एल्बम 28 मार्च 2013 को लोकप्रिय डिजिटल संगीत प्लेटफॉर्म आईट्यून्स और अमेजन पर डिजिटल डाउनलोड के रूप में जारी किया गया था। इसमें पाँच मूल ट्रैक शामिल थे। संगीत मन्नान शाह द्वारा रचित था, जिसके बोल मयूरपुरी द्वारा लिखे गए थे, जबकि पृष्ठभूमि स्कोर प्रसाद सस्ते द्वारा बनाया गया था। इस फिल्म में कुल चार गाने थे, लठ जवान, सावन बैरी, मुंगडा और लीना देना, जिसे गाया था ध्रुव संसारी, राहत फतेह अली खान, सुनिधि चौहान और दलेर मेहंदी ने। रिलीज होने पर Commando ने आलोचकों से मिश्रित सकारात्मक समीक्षा प्राप्त की। रिव्यू बोल डॉट कॉम पर इसे प्रमुख साइटों के औसत समीक्षा लेकर थ्री आउट ऑफ फाइव मिला, जबकि बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने Commando को पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और कहा, एक हाई वोल्टेज एक्शन फेयर जो रसिक यानी स्पंदित और कुछ एड्रेनालाईन पंपिंग स्टंट के साथ पैक किया गया है। The times of India की मीना अय्यर ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार देकर यह टिप्पणी की कि युगों में पहली बार एक्शन सीन पूरी तरह से कायल है। इंडियन एक्सप्रेस की सुभा गुप्ता ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और सम्मानित किया गया, यह देखते हुए कि एक एक्शन फिल्म में गीत और नृत्य के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। इसमें कोई दिमाग नहीं है, इसमें एक कहानी भी है जो चरमराती है। इन परेशानियों को कम करते हुए यह एक शुद्ध एड्रेनालाईन रस होता है। एनडीटीवी के सैबल चटर्जी ने इसे पाँच में से दो स्टार दिए और टिप्पणी की कि Commando में स्पष्ट रूप से डाले गए सभी बहादुर तकनीकी प्रयासों के बावजूद अंतिम परिणाम पर्याप्त रूप से सम्मोहक नहीं है।
इन डॉट कॉम की अलीसा कोएल्हो ने यह कहते हुए फिल्म को 2.5 स्टार दिए, Commando one man army one man show है, जहां विद्युत अपना सारा भार अपने कंधों पर उठाते हैं। फिल्म ने अपने शुरुआती दिन में लगभग 35 मिलियन की कमाई की। फिल्म ने अपने पहले सप्ताहांत में 113 मिलियन की कमाई की। अपने पहले सप्ताहांत में इसने लगभग एक सौ तिहत्तर मिलियन रुपए कमाए और सिंगल स्क्रीन में अच्छा व्यवसाय किया। नामलेस मीडिया फिल्म के जर्मन वितरक ने अगस्त 2019 में चार सीमित संस्करण मीडिया पुस्तकें जारी की, जिसमें मूल अनकट संस्करण के अलावा एक पूर्ण एक्शन संस्करण शामिल था। इस वैकल्पिक कट के गाने और इंटरमिशन यार्ड को हटा दिया जाता है। फिल्म की सफलता के बाद इसे दो सीक्वल प्राप्त हुए। Commando टू शीर्षक पहली वाली फिल्म 2017 में रिलीज हुई थी, जबकि Commando थ्री 2019 में रिलीज हुई थी। Commando a one man army शायद रियल से लगने वाले कुछ एक्शन सीन हटा दिए जाएं तो यह एक रीजनल सिनेमा की दोयम दर्जे जैसी वाली फिल्म हो जाएगी। फिल्म की एकमात्र खूबसूरती उसका एक्शन है। इस एक्शन को कंप्यूटर या ग्राफिक्स डिजाइन के जरिए नहीं बल्कि रियल तरीके से शूट किया गया है। लगता है कि वाकई में कोई आदमी 10-20 गुंडों को पीट रहा है। इस एक्शन दृश्यों के अलावा यह फिल्म अपनी कहानी, उसे कहने के अंदाज और अभिनय तीनों ही क्षेत्रों में बुरी तरह से मात खाती है। फिल्म में जो बातें फ्लैशबैक में होनी चाहिए वहां से यह फिल्म शुरू होती है। फिल्म में घटनाओं को दिखाने का सीक्वेंस भी फिल्मी न होकर एक अपराध समाचार जैसा सपाट लगता है। फिल्म में लीड रोल कर रहे Vidyut Jammwal एक्शन दृश्यों में जितने अच्छे और सहज लगते हैं, अभिनय करने के मामले में उतने ही कमजोर और बनावटी। फिल्म एक्शन दृश्यों पर इतनी आश्रित है कि गानों में भी विद्युत डांस नहीं बल्कि एक्शन कर रहे होते हैं। कोई भी फिल्म कुछ अच्छे दृश्यों का कोलाज बनकर अच्छी नहीं बनाई जा सकती। यह बात फिल्म के निर्देशक Dilip Ghosh को अंत तक समझ में नहीं आती। यह कहानी भारतीय सेना के Commando करण यानी Vidyut Jammwal की है। नियमित अभ्यास के दौरान करण का हेलीकॉप्टर चीन के सीमा के पास क्रैश हो जाता है। चीनी सेना उसे भारत का जासूस समझकर गिरफ्तार कर लेती है। लंबी यातना के बाद करण वहां से भाग निकलता है। वहां से निकलकर वह पंजाब के एक कस्बे सियालकोट पहुंचता है। वहां बस स्टॉप पर उसे घर से भागी हुई एक लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra मिलती है। उसके पीछे उस इलाके के बड़े बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गुंडे लगे हैं। करण पूजा को उन गुंडों से बचाता है। अब ए के सेवेंटी फोर का दुश्मन पूजा के साथ करण भी है। करण पूजा को लेकर जंगल में भाग जाता है। ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडे जंगल में भी उसका पीछा करते हैं। यहाँ करण और ए के सेवेंटी फोर के आदमियों के बीच कई बार मुठभेड़ होती है। कई फिल्मों की तरह यहाँ भी चुप से रहने वाले करण पर बातूनी सिमरन फिदा हो जाती है। फिल्म के क्लाइमैक्स में यह दिखाया जाता है कि करण किस तरह से ए के सेवेंटी फोर को सियालकोट के चौराहे पर सारे आम फांसी देता है, जो कि अस्सी के दशक की फिल्मों जैसा लगता है। यदि खालिस अभिनय की बात की जाए तो ए के सेवेंटी फोर का किरदार निभाने वाले Jaideep Ahlawat सब पर भारी पड़े हैं। सफ़ेद आंखों वाला ऐसा इंसान जो किसी का कत्ल करते समय उसे संता बंता के जोक सुनाता है, दर्शकों को डराता भी है और हंसाता भी। फिल्म का लीड रोल करने वाले Vidyut Jammwal ने एक्शन दृश्यों में अपनी खूबी दिखाई है, ऐसा एक्शन जो रियल भी लगे और प्रभावी भी। लेकिन जहां बात अभिनय की आती है, विद्युत खामोश से हो जाते हैं। कुछ डायलॉग जो उन्हें बुलवाए गए हैं वह अच्छे होते हुए भी अपनी चमक खो देते हैं। एक गाने में भी उनका एक्शन नुमा डांस करना मजाकिया लगता है। 2009 में मिस वर्ल्ड रही Pooja Chopra की यह पहली फिल्म है। पूजा सुंदर तो लगती है पर अभिनय बिल्कुल नहीं कर पाती। अपने माँ बाप के मरने की बात वह उस अंदाज में कहती हैं जिस अंदाज और संजीदगी से लोग घर की चाबी खो जाने की बात कहते हैं। लगता है कि संवाद पूजा के मुंह में ठूंस दिए गए थे और उन्होंने बस उन्हें मुंह से किसी तरह से निकाल दिया है। फिल्म से थोड़ा बहुत इत्तेफाक रखने वाले दर्शकों को यह बार बार लगेगा कि यह निर्देशक की पहली फिल्म है। हिंदी फिल्मों में दर्जनों बार प्रयोग किए गए कई सीन उठाकर यहाँ डाल दिए गए हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब विलन की गोली से घायल हुआ हीरो दोबारा उसे बदला लेने के लिए लौटता है तो बैकग्राउंड में चढ़ता हुआ सूरज दिखाना मजाकिया और भद्दा सा लगता है। Dilip Ghosh की मजबूती एक्शन दृश्यों में दिखती है। एक्शन दृश्यों को रियल तरीके से दिखाने के अलावा दिलीप हर जगह कमजोर और पुरानी फिल्मों की नकल करते हुए दिखते हैं। फिल्म का अंत और उस अंत के तरीके को भांप चुके दर्शक जब फिल्म में ख़त्म होने का इंतजार करते हैं तो उसी समय आया एक आइटम सॉन्ग उन्हें इरिटेट कर देता है। दिलीप को कहां पर क्या दिखाना है यह कला भी सीखनी होगी। राहत फ़तेह अली खान द्वारा गाया गया गाना सावन बैरी सुनने में अच्छा लगता है, बाकी सारे गाने कमज़ोर और बकवास हैं। यदि आप कुछ ऐसे एक्शन सीन देखना चाहते हैं जो वाकई रियल लगे तो आप ये फिल्म जरूर देखें। एक्शन दृश्य के अलावा फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है। यदि एक्शन ही एक्शन देखना हो तो एक पूरी फिल्म क्यों देखें, मार्शल आर्ट क्यों ना देखें। जब हम इस फिल्म में दो घंटे से भी अधिक समय तक हड्डियों की चरमराहट और हवा में उड़ते मनुष्यों के नॉन स्टॉप दृश्यों और चीख पुकार को झेलते रहते हैं तो आखिरकार हमें समझ आता है कि वास्तव में यह एक प्रकार का निहायत ही उबाऊ मॉर्टल कॉम्बैट वीडियो गेम था, जिसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते थे, जिसमें आपके हाथ में कंसोल कभी नहीं आता और पर्दे पर दिखाई दे रहा हीरो हर बार जिंदा बच जाता है, चाहे उसे पेट में गोली लगी हो या फिर कहीं और, या फिर सिर के बल पहाड़ से नीचे क्यों ना फेंक दिया जाए। वास्तव में यह एक वीडियो गेम जैसा ही है। फिल्म का विलन अंत में हीरो से एक और मुकाबला करने को कहता है ताकि वह आखिरी लेवल पार करके आखिरकार राजकुमारी को जीत ले। निश्चित ही आखिरी स्टेज में हीरो का सीधा मुकाबला विलन से ही है, जो बिना गन उठाए मैदान में चला आता है, जबकि वह मार्शल आर्ट से भी बहुत माहिर नहीं है। लेकिन कोई गलती मत कीजिएगा, यह विलन बहुत ही खतरनाक है। जरा उसकी कहानी पर तो गौर फरमाइए। अमावस की रात को पैदा हुआ, शैतान के घर शैतान। वह अपनी आंखों की पुतलियों के बिना भी देख सकता है और दिलेर कोट नाम एक पंजाबी कस्बे में उसकी हुकूमत है, जहाँ वह नौजवानों को सस्ते ड्रग्स बेचता है और कस्बे के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को अपने चीफ चमचे और खास आदमी के रूप में नियुक्त कर लेता है। हीरो एक आर्मी मैन है। उसका कहना है कि वह भारत की सीमा रेखा की रक्षा कर सकता है, लेकिन उसके लिए यह ज़्यादा ज़रूरी है कि वह पहले अंदर की सफाई करे। राजनेताओं ने इस आर्मी कैप्टन के साथ बहुत बुरा किया था। वह एक रूटीन एक्सरसाइज के दौरान चीन की सरहद में दाखिल दाखिल हो जा, हो गया था। नेताओं के खुलेआम उसे पहचानने से इनकार कर दिया। अब उसे बदला लेना ही होगा। लेकिन इसी दौरान वह दिलर कोट में एक ऐसे खतरनाक डान के चुंगल से खूबसूरत लड़की को भी छुड़ा लेता है, जो महज मंझे हुए लोगों की जान लेता है और अपने शिकार को एम एम एस पढ़कर सुनाता है ताकि उसकी मौत तनिक आसान हो जाए। फिल्म में अधिकांश समय हीरो और विलन वाकी टाकी पर एक दूसरे पर जुमले जोड़ते रहते हैं। हीरोइन हीरो को हौसला दिलाती रहती है। वे जंगल में हैं और विलन के आदमी उनका पीछा कर रहे हैं। एक एक करके विलन के इन सभी आदमियों का कमज़ोर बना दिया जाता है। हिंदी फिल्मों में मुक्केबाजी की एक परंपरा रही है। मास्टर विट्ठल से लेकर धर्मेंद्र तक, उनके बेटे सनी देओल, अजय देवगन और सुनील शेट्टी तक मुक्केबाजी वाली फिल्में हमेशा से दर्शकों को अपनी ओर खींचती रही हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारे पास मुख्य धारा की एक्शन फिल्मों का पूरा लेखा जोखा नहीं है। 1988 में भी Commando नामक एक फिल्म आई थी, जिसमें मिथुन चक्रवर्ती और मंदाकिनी मुख्य भूमिकाओं में थे। इस तरह की फिल्मों में रोमांस, कॉमेडी, ड्रामा और कभी-कभी तो सस्पेंस का भी तड़का लगता रहता है। लेकिन इस फिल्म में तो शुरू से आखिर तक बस एक्शन ही एक्शन है। आज भारत में सिक्स पैक्स और बाइसेप्स के लिए जो क्रेज है, वैसा ही क्रेज 1980 के दशक में अमेरिका में अर्नाल्ड श्वार्ज़नेगर और सिल्वेस्टर स्टैलोन के दौर में हुआ करता था। वे मसल्स और सामेस के देवता कहलाते थे, लेकिन इसके बावजूद उनकी फिल्में विचारों और कहानियों से खाली नहीं होती थी। स्टैलोन तो रॉकी के लिए ऑस्कर के लिए भी नामांकित हुए थे, लेकिन इस फिल्म को एक ही पुरस्कार मिल सकता है और वह यह कि हमें सलमान खान, अक्षय कुमार जैसे 50 की उम्र की ओर बढ़ते सितारों से सप्लीमेंट्स और स्टेरॉइड्स पर पलने वाले बढ़ाते मसल्स से हमें बचा सकती है। लेकिन इस बेसिर पैर की एक्शन फिल्म के हीरो Vidyut Jammwal, जो चौंतीस साल के हैं, ने अपना काम बखूबी निभाया है। फिल्म की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि फिल्म के सारे स्टंट उन्होंने खुद बिना किसी की मदद किए किए हैं, लेकिन आप ये स्टंट घर पर मत आजमाइएगा, क्योंकि केवल विद्युत ही उन्हें कर सकते हैं। वे Commando हैं। जो लोग नहीं जानते कि Commando क्या होता है, उन्हें कर्नल बताते हैं। Commando वह होता है जिसका वजन पैंसठ किलो होता है, लेकिन जो बीस हज़ार फीट की ऊंचाई से कूद जाता है और पचास किलो वजन उठाकर साठ किलोमीटर तक दौड़ जाता है। यही वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है, यानी कि वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है। अच्छा, ऐसा क्या? तो एक काम कीजिए, Commando को लेकर एक ठीक ठाक फिल्म बनाइए, हम उसे भी देखना चाहेंगे। एक्शन फिल्म के तौर पर प्रचारित Commando का एक्शन रोमांचित करता है। Vidyut Jammwal में बिजली की गति और चकमा है।
एक्शन दृश्यों में उनकी स्फूर्ति देखते ही बनती है। एक्शन पसंद करने वालों को यह फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। भारतीय सेना के Commando को खो जाने से कहानी शुरू होती है। करणवीर डोगरा यानी Vidyut Jammwal का हेलीकॉप्टर नियमित अभ्यास के दौरान क्रैश कर जाता है। करण को नी करण को चीनी सेना के जवान गिरफ्तार कर लेते हैं। वे उसे जासूस समझते हैं। चीनी कैद में निश्चित मौत से बचकर करण भागता है और भारतीय सीमा में प्रवेश कर जाता है। वह पंजाब के एक गांव पहुंचता है। वहां उसकी भिड़त अनायास कुछ गुंडों से हो जाती है। वह एक लड़की को उससे बचाता है। बाद में वह लड़की उसके पीछे पड़ जाती है कि अब आगे भी बचाओ। इस कहानी के साथ हम देख चुके होते हैं कि इलाके का बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गांव की लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra से शादी करना चाहता है। सिमरन उसके चंगुल से बचने के लिए भागी है। इसके आगे की कहानी ए के सेवेंटी फोर और करण के संघर्ष की हो जाती है। करण किसी भी तरह सिमरन को ए के सेवेंटी फोर की गिरफ्त में नहीं आने देता देना चाहता। वो अपनी Commando ट्रेनिंग का भरपूर फायदा उठाता है और ए के सेवेंटी फोर के दांत खट्टे कर देता है। फिल्म में लंबे और रोमांचक चेज सीन हैं। पहाड़, नदी, नाले और जंगल में ऐसे दृश्यों के लिए जरूरी एक्शन है। करण की ताकत और स्फूर्ति से लग जाता है कि वह ए के सेवेंटी फोर पर भारी पड़ेगा। Commando में Vidyut Jammwal के साथ Jaideep Ahlawat की तारीफ करनी होगी। दोनों के एक्शन और अदायगी पर ही पूरी फिल्म टिकी है। सिमरन फिल्म में एक्शन और चेज का कारण बनती हैं। इस भागदौड़ में सिमरन और करण का रोमांस भी हो जाता है। सिमरन की भूमिका में नई होने के बावजूद Pooja Chopra अच्छी लगती हैं। उनमें एक रवानी है। यह फिल्म शुद्ध एक्शन फिल्म है। डिसुम डिसुम डिश क्यों। चूँकि हिंदी में रोमांस किए बगैर नायक हीरो नहीं बन सकता, इसलिए फिल्म में गैर जरूरी रोमांस भी है। अब रोमांस है तो रोमांटिक गीत अनिवार्य हो जाते हैं, लेकिन Commando को रोमांटिक गाने गाते देखना उचित नहीं लगता। फिल्म के क्लाइमैक्स में करण का भाषण भी जबरदस्ती जोड़ा हुआ लगता है। निर्भीक होने के कारण का पाठ फिजूल है। Commando Movie में क्या अच्छाइयाँ हैं, आइए जानते हैं। शानदार ढंग से कोरियोग्राफ किए गए एक्शन सीक्वेंस, Vidyut Jammwal, कुछ फारुवान वन लाइनर्स और Jaideep Ahlawat का खलनायक अभिनय। क्या बुरा है। डेब्यूटेंट Pooja Chopra की जिब्रिश बकबक, ढीला प्लॉट, अंतर्निहित कहानी के लिए कम चमक उपचार और अनावश्यक आइटम गीत सिर्फ इसके लिए धराशायी हो गया। लो ब्रेक एक नहीं, अगर आपको एक्शन पसंद है तो एक बार शायद अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं। Commando को पूरी तरह से Vidyut Jammwal की फिल्म है, जो उन्हें अपनी मार्शल आर्ट प्रतिभा को अपार आत्मविश्वास और पूर्ण मात्रा के में प्रदर्शित करने के लिए मंच प्रदान करती है। यह निश्चित रूप से देखने लायक है। ठीक ठाक आप एक पैरा Commando अधिकारी करणवीर डोंगरा यानी Vidyut Jammwal के जीवन में आ जाते हैं, जो चीनी क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जो उसे एक भारतीय जासूस के रूप में बुलाकर सिस्टम में हेरफेर करता है, जबकि उसका देश उसे और उसकी विश्वसनीयता को अस्वीकार करता है। उसके दुर्भाग्य के समानांतर जिला दलेरकोट, जो स्थानीय गुंडा ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat से परेशान है, जिसे सिमरत यानी Pooja Chopra से गहरा प्यार है। राजनीतिक लाभ और मुनाफे के कारण वह कहानी की महिला प्रेम से प्राप्त कर, कर सकता है। सिमरत भागने की कोशिश करती है और पलायनवादी करण से मिलती है, जो एके की बेड़ियों से दूर भागने में उसकी मदद करने की कसम खाता है। इसके बाद दिल्ली और इसके बाद बिल्ली और चूहे का पीछा होता है। बहुत सारे खेल नाटकों और भीषण एक्शन दृश्यों के साथ खत्म होने की लड़ाई जो सही पंच में पैक होती है। कुछ बहुत हत्यारे पंथ लेख लेख से खेल खेल में बाहर एक स्लाइस की तरह हैं। इस सब हुलाबों के बीच यह दो मुख्य पात्रों के बीच पनप रहा नरम और संकोची प्रेम है, जो पूरी तरह से एक अलग रास्ता अपनाता है, क्योंकि करण को मौत के घाट उतार दिया जाता है। क्या करण वापस आएगा और अपनी प्रेमिका को एके से बचाएगा? क्या वह सम्मान को फिर से हासिल कर पाएगा जिसका वह हकदार था, लेकिन अंततः भ्रष्ट राजनीतिक भारतीय दिमाग की उपज के हाथों खो गया। हालाँकि फिल्म सहने योग्य है, एक निश्चित Vidyut Jammwal और उनके साधारण स्टंट के लिए धन्यवाद, लेकिन Commando स्क्रिप्ट के मोर्चे पर विफल रहता है क्योंकि कथा बहुत ढीली है। कम मनोरंजक कहानी और अधिकांश हिस्सों में भावनाओं की प्रचुर कमी के साथ स्क्रिप्ट को प्रमुख रूप से पसंद नहीं किया जाता। संवाद काम आते हैं और प्रभाव पैदा करते हैं। मर्दानगी लाइन से लेकर हैवी कोट और क्लिच, आदमी उठ जाता है। लाइन को नया रूप दिया गया है। विद्युत और जयदीप ने फिल्म में से अच्छी लाइनें साझा की हैं, जबकि सिमरत के माता पिता उसकी आँखों के सामने एक दुर्घटना में बेरहमी से मारे जाते हैं। वह केवल चौड़ी आँखों से देखती है, बामुश्किल एक बार भी करुणा या हानि की भावना को जगाती है। उसके अलावा चरमोत्कर्ष जहाँ महिला शक्ति को फटकारने की उम्मीद थी, उच्च ऑक्टेन एक्शन दृश्यों में भारी फिल्म में Pooja Chopra के थप्पड़ गंभीर रूप से सपाट और और भी बहुत कुछ, क्योंकि वह कुछ खो देती हैं और फिर भी चारों को हंसाने का प्रबंधन करती हैं। मूर्ख या द्व्यर्थी, आप इसे इसमें से जो भी कह सकते हैं, अपचनीय है। Commando निश्चित रूप से एक One Man Army है। यहाँ जिस शख्स की बात हो रही है उसका नाम है Vidyut Jammwal. Jammwal जिन्होंने लगभग डेढ़ साल पहले पूरी ताकत से सभी का दिल लूट लिया था, अपनी विशाल प्रतिभाओं को सामने लाते हैं। इस दशक में सर्वश्रेष्ठ एक्शन प्रदर्शनों में से एक देते हैं, छतों पर चढ़ने से लेकर सरकने वाली कार की खिड़कियों से गुजरने तक। बी टाउन के इस हंक ने रजनीकांत की स्टाइल, लेकिन बहुत अधिक फलने फूलने और दृढ़ विश्वास के साथ इसे आसान बना दिया। स्पष्ट रूप से नया खिलाड़ी जो बॉलीवुड में उपहार में मिला है, विद्युत हर एक्शन सेट पीस के साथ दर्शकों को लुभाने में कामयाब होते हैं, जो स्पष्ट रूप से उनके लिए तैयार किया गया है। और उस आश्चर्यजनक रूप से गढ़े हुए हॉट बॉडी के साथ यह एक्शन सुपरमैन यहाँ करने के लिए हैं। Pooja Chopra ठीक ठाक प्रदर्शन करती हैं, जिसमें हाईलाइट करने के लिए कुछ खास नहीं है, क्योंकि वह करीना के जब we met की पंक्तियों को ठेठ पेड़ गीत अवतार में प्रतिनिधित्व करने की कोशिश करती हैं। अपेक्षित रूप से यह बुरी तरह विफल रही। Jaideep Ahlawat खतरनाक एके के रूप में दर्शकों को एक मोहक खलनायक अभिनय के साथ चौंकाते हैं, बिना उनकी आँखों के और संता बंता के चटकुले मोड के उनका अचानक प्रकोप फिल्म की प्रफुल्लित करने वाली सामग्री को भी जोड़ता है। जाहिर तौर पर एक फिल्म Vidyut Jammwal Dilip Ghosh के लिए बनाई गई है, क्योंकि निर्देशक के पास करने के लिए बहुत कम है, क्योंकि फिल्म नाटकीय दृश्यों की तुलना में एक्शन दृश्यों पर अधिक उछाल देती है। फिर भी लड़की को बचाने और जंगल से गुंडे को भगाने के बारे में साजिश कोयला किसी को याद दिल, कोयला फिल्म की याद दिलाती है। निर्देशक द्वारा आधे अधूरे निर्देशन और अभावपूर्ण व्यवहार के सौजन्य से बहुत कम है। मनन शाह का संगीत ऐसा नहीं है कि अमिताभ शुक्ला का संपादन तेज होने के साथ साथ कुछ हिस्सों में दिलचस्प भी है। हिमाचल पंजाब सीमा के जंगली इलाकों में सेट सुजल शाह की खूबसूरत सिनेमाटोग्राफी जीवन को प्रभावित करती है और फिल्म में चमकीले व्यर्थ का फर्श करती है, स्पर्श करती है। फिर भी सोने पर सुहागा निश्चित रूप से Vidyut Jammwal और उनकी टीम द्वारा शानदार ढंग से कोरियोग्राफ और फिल्माए गए मौत को मात देने वाले एक्शन सीन और स्टंट होंगे। Vidyut Jammwal के लिए Commando देखें, क्योंकि यह एक बेजोड़ एक्शन से भरपूर प्रदर्शन के लिए अपना दिल और दिमाग लगाते हैं। आसानी से खुद को खिलाड़ी टैग के नए दावेदार के रूप में स्थापित कर लेते हैं। लेकिन अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं तो आप फिल्म को नापसंद कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास देने के लिए और कुछ नहीं है। करणवीर डोंगरा इंडियन आर्मी का Commando है और दुर्घटनावश वह चीन की सीमा में घुस जाता है। वह पकड़ा जाता है। चीनियों को यह विश्वास नहीं दिला पाता कि उसकी नीयत में कोई खोट नहीं है और यह सब अनजाने में हुआ है। चीनी सोचते हैं कि करणवीर को यदि वे भारतीय जासूस के रूप में पेश करें तो भारतीय सरकार को नीचा दिखाया जा सकता है। दूसरी ओर भारतीय समझ सरकार समझ जाती है कि करण की बात नहीं सुनी जाएगी, लिहाजा वह करण का आर्मी रिकॉर्ड मिटा देती है और उसके बावजूद उसे इनकार करती है। करण किसी तरह चीनियों को चकमा देने में सफल रहता है और लोपचा बॉर्डर से हिमाचल प्रदेश में घुसता है। किन्नौर होते हुए पठानकोट जाना चाहता है, जहां उसका बेस है। हिमाचल पंजाब बॉर्डर क्रॉस करते ही उसकी मुलाकात सिमरित से होती है। सिमरित अमरल कंवल सिंह के गुंडों से बचकर भाग रही होती है। अमृत कंवल सिंह अपने राजनीतिक लाभ के लिए किसी भी तरह सिमरित से शादी करना चाहता है। अमृत के गुंडे सिमरित का पीछा करते हुए वहां आ पहुंचते हैं। करण उन्हें चेतावनी देता है, लेकिन वे नहीं मानते। बदले में करण के हाथों उन्हें जमकर मार खानी पड़ती है। सिमरित का कहना है कि करण ने उसके लिए और मुश्किलें खड़ी कर दी हैं और जब तक वह अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करेगी, तब तक करण को उसके साथ रहना होगा। सिमरित का पीछा करते हुए अमृत कंवल आ धमकता है और अंधेरिया ब्रिज पर सिमरित को करण के साथ देखता है। कोई चारा न देख सिमरित और करण पुल से नदी में छलांग लगा देते हैं, बहते हुए जंगल जा पहुंचते हैं। सिमरित की कहानी करण सुनाता है और उसकी मदद करने का आश्वासन देता है। जंगल में वे सभी बाहर निकलने की सोचते हैं, तब तक कि अमृत का गुस्सा ठंडा न पड़ जाए। दूसरी ओर अमृत उनका पीछा करना जारी रखता है। अब चूहे बिल्ली का खेल अमृत और उसके आदमी तथा सिमरित करण के बीच शुरू हो जाता है। क्या करण खतरनाक अमृत को अपने आप को ए के सेवेंटी फोर कहता है से कहता है से बचा पाएगा? यह इस फिल्म की कहानी है। Commando A one man army Dilip Ghosh द्वारा निर्देशित और Vipul Amrutlal Shah और Reliance Entertainment द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की action thriller film है। यह Commando film श्रृंखला की पहली किस्त है। फिल्म में Vidyut Jammwal, Pooja Chopra और Jaideep Ahlawat मुख्य भूमिकाओं में हैं। Jammwal जो Kalaripayattu की भारतीय मार्शल आर्ट में प्रशिक्षित हैं, फिल्म के एक्शन दृश्यों में अपने स्टंट और मार्शल आर्ट खुद करते हैं। निर्देशक, इसको निर्देशित किया था Dilip Ghosh ने और इसमें संगीत दिया था मनन शाह और प्रसाद साठे ने। इस फिल्म का बजट था 170 मिलियन और इसकी कुल कमाई हुई थी दो सौ उनहत्तर मिलियन। फिल्म करण के इर्द गिर्द घूमती है, जो एक भारतीय पैरा एस एफ कैप्टन है जो चीनी हिरासत से भाग गया था। सिमरित नाम की एक महिला से मिलता है जिसका ए के सेवेंटी फोर नाम के एक गैंगस्टर और उसके गुंडे पीछा कर रहे हैं। यह जानकर कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए सिमरित से जबरन शादी करने पर तुली हुई है, करण हस्तक्षेप करता है और उसकी रक्षा करता है क्योंकि वे जंगल में गहरे तक पीछा करते हैं, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के गुर्गों से लड़ने के लिए अपने मार्शल आर्ट युद्ध कौशल का उपयोग करता है। यह फिल्म 12 अप्रैल 2013 को नाटकीय रूप से रिलीज हुई थी। इसके बाद दो सीक्वल आए, Commando two the black money trail जो कि 2017 में आई थी और Commando थ्री जो कि 2019 में आई थी। कहानी पैरा एसएफ के कप्तान करण सिंह डोंगरा को चीनी अधिकारियों ने तब पकड़ लिया जब उसका हेलीकॉप्टर नियमित प्रशिक्षण अभ्यास के दौरान चीनी सीमा पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। करण और उसके वरिष्ठ चीनी को पूर्व की मासूमियत को समझने में असमर्थ है और चीनी भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम करने के लिए करण को जासूस के रूप में ब्रांड करने का फैसला करते हैं। यह महसूस करते हुए कि चीनी अनुपालन नहीं करेंगे, भारत सरकार ने भारतीय सेना को करण के रिकॉर्ड, पहचान को मिटाने और उसके अस्तित्व को नकारने का आदेश दिया। चीनी सेना द्वारा करण को एक साल तक प्रताड़ित किया जाता है, लेकिन बाद में चीनी सैन्य अदालत में ले जाते समय वह भाग निकलता है। वह सिमरत नाम की एक महिला से मिलता है जो खूंखार गैंगस्टर अमृत कंवल ए के सेवेंटी फोर सिंह और उसे गुंडों से भाग रही है। करण ए के सेवेंटी ए के फोर्टी सेवन के राजनेता भाई के नेतृत्व वाले गुंडों से लड़कर उसे बचाता है। वह सिमरत को उसकी सुरक्षा के लिए शहर से बाहर ले जाने का फैसला करता है, लेकिन खुद को ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडों से एक पुल पर घिरा हुआ पाता है। अधिक संख्या में और अधिक बंदूक के कारण वह सिमरत के साथ नदी में कूद जाता है, दो जो बाद में बताता है कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए उससे शादी करना चाहता था। सिमरत ने खुलासा किया कि ए के सेवेंटी फोर का उसके गृह नगर पर पूरा नियंत्रण है, जहां वह डर के मारे लोहे की मुट्ठी से शासन करता है। करण सिमरत की मदद करने का फैसला करता है। ए के सेवेंटी फोर जंगल में दोनों का पीछा करने के लिए अपने संसाधनों का उपयोग करता है, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के आदमियों से लड़ने के लिए जंगल युद्ध में अपनी विशेषता का उपयोग करता है। हालाँकि काफ़ी देर तक पीछा करने के बाद करण को ए के सेवेंटी फोर ने पकड़ लिया, जिससे उसे गोली मार दी और उसे एक चट्टान से नीचे फेंक दिया। फिर वह सिमरित के माता पिता को चेतावनी के तौर पर मार देता है। गिरने से बचने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को पीछे चला जाता है। अपने गुर्गों और चीनी द्वारा भेजे गए थेबा नाम के एक हत्यारे का मुकाबला करने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को हरा देता है और सिमरित को बचा लेता है। करण पकड़े गए ए के सेवेंटी फोर को शहर के चौराहे पर ले जाता है, जहां ए के सेवेंटी फोर की जेब में मौजूद पुलिस द्वारा उसे लगभग नाकाम कर दिया जाता है, लेकिन समय रहते अपने पूर्व वरिष्ठ अधिकारी कर्नल द्वारा बचा लिया जाता है। लेकिन सिन्हा करण ए के सेवेंटी फोर को लटकाने और मारने के लिए आगे बढ़ता है। करण फिर शहर के लोगों को निडर होने और ए के सेवेंटी फोर जैसे लोगों से नहीं डरने के लिए कहता है, जो डर से शासन करते हैं। करण खुद को कर्नल सिन्हा के सामने आत्मसमर्पण कर देता है, जहां वह सिमरित को अपना असली नाम बताता है और वापस आने का वादा करता है। Vidyut Jammwal, जिसने कप्तान करणवीर यानी करण सिंह डोगरा के पैरा एसएस के रूप में रोल निभाया है। पूजा हेगड़े जो कि सिमरित कौर के रूप में रोल निभाया है। Jaideep Ahlawat अमृत जो कि एक फोर्टी सब forty four seventy four colonel के रूप में एक खूंखार गैंगस्टर के रूप में भूमिका निभाई है। अगर बात करें इसके संगीत की तो Commando का साउंड ट्रैक एल्बम 28 मार्च 2013 को लोकप्रिय डिजिटल संगीत प्लेटफॉर्म आईट्यून्स और अमेजन पर डिजिटल डाउनलोड के रूप में जारी किया गया था। इसमें पाँच मूल ट्रैक शामिल थे। संगीत मन्नान शाह द्वारा रचित था, जिसके बोल मयूरपुरी द्वारा लिखे गए थे, जबकि पृष्ठभूमि स्कोर प्रसाद सस्ते द्वारा बनाया गया था। इस फिल्म में कुल चार गाने थे, लठ जवान, सावन बैरी, मुंगडा और लीना देना, जिसे गाया था ध्रुव संसारी, राहत फतेह अली खान, सुनिधि चौहान और दलेर मेहंदी ने। रिलीज होने पर Commando ने आलोचकों से मिश्रित सकारात्मक समीक्षा प्राप्त की। रिव्यू बोल डॉट कॉम पर इसे प्रमुख साइटों के औसत समीक्षा लेकर थ्री आउट ऑफ फाइव मिला, जबकि बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने Commando को पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और कहा, एक हाई वोल्टेज एक्शन फेयर जो रसिक यानी स्पंदित और कुछ एड्रेनालाईन पंपिंग स्टंट के साथ पैक किया गया है। The times of India की मीना अय्यर ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार देकर यह टिप्पणी की कि युगों में पहली बार एक्शन सीन पूरी तरह से कायल है। इंडियन एक्सप्रेस की सुभा गुप्ता ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और सम्मानित किया गया, यह देखते हुए कि एक एक्शन फिल्म में गीत और नृत्य के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। इसमें कोई दिमाग नहीं है, इसमें एक कहानी भी है जो चरमराती है। इन परेशानियों को कम करते हुए यह एक शुद्ध एड्रेनालाईन रस होता है। एनडीटीवी के सैबल चटर्जी ने इसे पाँच में से दो स्टार दिए और टिप्पणी की कि Commando में स्पष्ट रूप से डाले गए सभी बहादुर तकनीकी प्रयासों के बावजूद अंतिम परिणाम पर्याप्त रूप से सम्मोहक नहीं है।
इन डॉट कॉम की अलीसा कोएल्हो ने यह कहते हुए फिल्म को 2.5 स्टार दिए, Commando one man army one man show है, जहां विद्युत अपना सारा भार अपने कंधों पर उठाते हैं। फिल्म ने अपने शुरुआती दिन में लगभग 35 मिलियन की कमाई की। फिल्म ने अपने पहले सप्ताहांत में 113 मिलियन की कमाई की। अपने पहले सप्ताहांत में इसने लगभग एक सौ तिहत्तर मिलियन रुपए कमाए और सिंगल स्क्रीन में अच्छा व्यवसाय किया। नामलेस मीडिया फिल्म के जर्मन वितरक ने अगस्त 2019 में चार सीमित संस्करण मीडिया पुस्तकें जारी की, जिसमें मूल अनकट संस्करण के अलावा एक पूर्ण एक्शन संस्करण शामिल था। इस वैकल्पिक कट के गाने और इंटरमिशन यार्ड को हटा दिया जाता है। फिल्म की सफलता के बाद इसे दो सीक्वल प्राप्त हुए। Commando टू शीर्षक पहली वाली फिल्म 2017 में रिलीज हुई थी, जबकि Commando थ्री 2019 में रिलीज हुई थी। Commando a one man army शायद रियल से लगने वाले कुछ एक्शन सीन हटा दिए जाएं तो यह एक रीजनल सिनेमा की दोयम दर्जे जैसी वाली फिल्म हो जाएगी। फिल्म की एकमात्र खूबसूरती उसका एक्शन है। इस एक्शन को कंप्यूटर या ग्राफिक्स डिजाइन के जरिए नहीं बल्कि रियल तरीके से शूट किया गया है। लगता है कि वाकई में कोई आदमी 10-20 गुंडों को पीट रहा है। इस एक्शन दृश्यों के अलावा यह फिल्म अपनी कहानी, उसे कहने के अंदाज और अभिनय तीनों ही क्षेत्रों में बुरी तरह से मात खाती है। फिल्म में जो बातें फ्लैशबैक में होनी चाहिए वहां से यह फिल्म शुरू होती है। फिल्म में घटनाओं को दिखाने का सीक्वेंस भी फिल्मी न होकर एक अपराध समाचार जैसा सपाट लगता है। फिल्म में लीड रोल कर रहे Vidyut Jammwal एक्शन दृश्यों में जितने अच्छे और सहज लगते हैं, अभिनय करने के मामले में उतने ही कमज़ोर और बनावटी। फिल्म एक्शन दृश्यों पर इतनी आश्रित है कि गानों में भी विद्युत डांस नहीं बल्कि एक्शन कर रहे होते हैं। कोई भी फिल्म कुछ अच्छे दृश्यों का कोलाज बनकर अच्छी नहीं बनाई जा सकती। यह बात फिल्म के निर्देशक Dilip Ghosh को अंत तक समझ में नहीं आती। यह कहानी भारतीय सेना के Commando करण यानी Vidyut Jammwal की है। नियमित अभ्यास के दौरान करण का हेलीकॉप्टर चीन के सीमा के पास क्रैश हो जाता है। चीनी सेना उसे भारत का जासूस समझकर गिरफ्तार कर लेती है। लंबी यातना के बाद करण वहां से भाग निकलता है। वहां से निकलकर वह पंजाब के एक कस्बे सियालकोट पहुंचता है। वहां बस स्टॉप पर उसे घर से भागी हुई एक लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra मिलती है। उसके पीछे उस इलाके के बड़े बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गुंडे लगे हैं। करण पूजा को उन गुंडों से बचाता है। अब ए के सेवेंटी फोर का दुश्मन पूजा के साथ करण भी है। करण पूजा को लेकर जंगल में भाग जाता है। ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडे जंगल में भी उसका पीछा करते हैं। यहाँ करण और ए के सेवेंटी फोर के आदमियों के बीच कई बार मुठभेड़ होती है। कई फिल्मों की तरह यहाँ भी चुप से रहने वाले करण पर बातूनी सिमरन फिदा हो जाती है। फिल्म के क्लाइमैक्स में यह दिखाया जाता है कि करण किस तरह से ए के सेवेंटी फोर को सियालकोट के चौराहे पर सारे आम फांसी देता है, जो कि अस्सी के दशक की फिल्मों जैसा लगता है। यदि खालिस अभिनय की बात की जाए तो ए के सेवेंटी फोर का किरदार निभाने वाले Jaideep Ahlawat सब पर भारी पड़े हैं। सफ़ेद आंखों वाला ऐसा इंसान जो किसी का कत्ल करते समय उसे संता बंता के जोक सुनाता है, दर्शकों को डराता भी है और हंसाता भी। फिल्म का लीड रोल करने वाले Vidyut Jammwal ने एक्शन दृश्यों में अपनी खूबी दिखाई है, ऐसा एक्शन जो रियल भी लगे और प्रभावी भी। लेकिन जहां बात अभिनय की आती है, विद्युत खामोश से हो जाते हैं। कुछ डायलॉग जो उन्हें बुलवाए गए हैं वह अच्छे होते हुए भी अपनी चमक खो देते हैं। एक गाने में भी उनका एक्शन नुमा डांस करना मजाकिया लगता है। 2009 में मिस वर्ल्ड रही Pooja Chopra की यह पहली फिल्म है। पूजा सुंदर तो लगती है पर अभिनय बिल्कुल नहीं कर पाती। अपने माँ बाप के मरने की बात वह उस अंदाज में कहती हैं जिस अंदाज और संजीदगी से लोग घर की चाबी खो जाने की बात कहते हैं। लगता है कि संवाद पूजा के मुंह में ठूंस दिए गए थे और उन्होंने बस उन्हें मुंह से किसी तरह से निकाल दिया है। फिल्म से थोड़ा बहुत इत्तेफाक रखने वाले दर्शकों को यह बार बार लगेगा कि यह निर्देशक की पहली फिल्म है। हिंदी फिल्मों में दर्जनों बार प्रयोग किए गए कई सीन उठाकर यहाँ डाल दिए गए हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब विलन की गोली से घायल हुआ हीरो दोबारा उसे बदला लेने के लिए लौटता है तो बैकग्राउंड में चढ़ता हुआ सूरज दिखाना मजाकिया और भद्दा सा लगता है। Dilip Ghosh की मजबूती एक्शन दृश्यों में दिखती है। एक्शन दृश्यों को रियल तरीके से दिखाने के अलावा दिलीप हर जगह कमज़ोर और पुरानी फिल्मों की नकल करते हुए दिखते हैं। फिल्म का अंत और उस अंत के तरीके को भांप चुके दर्शक जब फिल्म में ख़त्म होने का इंतजार करते हैं तो उसी समय आया एक आइटम सॉन्ग उन्हें इरिटेट कर देता है। दिलीप को कहां पर क्या दिखाना है यह कला भी सीखनी होगी। राहत फ़तेह अली खान द्वारा गाया गया गाना सावन बैरी सुनने में अच्छा लगता है, बाकी सारे गाने कमज़ोर और बकवास हैं। यदि आप कुछ ऐसे एक्शन सीन देखना चाहते हैं जो वाकई रियल लगे तो आप ये फिल्म ज़रूर देखें। एक्शन दृश्य के अलावा फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है। यदि एक्शन ही एक्शन देखना हो तो एक पूरी फिल्म क्यों देखें, मार्शल आर्ट क्यों ना देखें। जब हम इस फिल्म में दो घंटे से भी अधिक समय तक हड्डियों की चरमराहट और हवा में उड़ते मनुष्यों के नॉन स्टॉप दृश्यों और चीख पुकार को झेलते रहते हैं तो आखिरकार हमें समझ आता है कि वास्तव में यह एक प्रकार का निहायत ही उबाऊ मॉर्टल कॉम्बैट वीडियो गेम था, जिसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते थे, जिसमें आपके हाथ में कंसोल कभी नहीं आता और पर्दे पर दिखाई दे रहा हीरो हर बार जिंदा बच जाता है, चाहे उसे पेट में गोली लगी हो या फिर कहीं और, या फिर सिर के बल पहाड़ से नीचे क्यों ना फेंक दिया जाए। वास्तव में यह एक वीडियो गेम जैसा ही है। फिल्म का विलन अंत में हीरो से एक और मुकाबला करने को कहता है ताकि वह आखिरी लेवल पार करके आखिरकार राजकुमारी को जीत ले। निश्चित ही आखिरी स्टेज में हीरो का सीधा मुकाबला विलन से ही है, जो बिना गन उठाए मैदान में चला आता है, जबकि वह मार्शल आर्ट से भी बहुत माहिर नहीं है। लेकिन कोई गलती मत कीजिएगा, यह विलन बहुत ही खतरनाक है। जरा उसकी कहानी पर तो गौर फरमाइए। अमावस की रात को पैदा हुआ शैतान के घर शैतान, वह अपनी आंखों की पुतलियों के बिना भी देख सकता है।
और दिलेर कोट नाम एक पंजाबी कस्बे में उसकी हुकूमत है, जहाँ वह नौजवानों को सस्ते ड्रग्स बेचता है और कस्बे के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को अपने चीफ चमचे और खास आदमी के रूप में नियुक्त कर लेता है। हीरो एक आर्मी मैन है। उसका कहना है कि वह भारत की सीमा रेखा की रक्षा कर सकता है, लेकिन उसके लिए यह ज़्यादा ज़रूरी है कि वह पहले अंदर की सफाई करे। राजनेताओं ने इस आर्मी कैप्टन के साथ बहुत बुरा किया था। वह एक रूटीन एक्सरसाइज के दौरान चीन की सरहद में दाखिल दाखिल हो जा हो गया था। नेताओं के खुलेआम उसे पहचानने से इनकार कर दिया। अब उसे बदला लेना ही होगा। लेकिन इसी दौरान वह दिलर कोट में एक ऐसे खतरनाक डान के चुंगल से खूबसूरत लड़की को भी छुड़ा लेता है, जो महज मंझे हुए लोगों की जान लेता है और अपने शिकार को एम एम एस पढ़कर सुनाता है ताकि उसकी मौत तनिक आसान हो जाए। फिल्म में अधिकांश समय हीरो और विलन वाकी टाकी पर एक दूसरे पर जुमले जोड़ते रहते हैं। हीरोइन हीरो को हौसला दिलाती रहती है। वे जंगल में हैं और विलन के आदमी उनका पीछा कर रहे हैं। एक एक करके विलन के इन सभी आदमियों का कमज़ोर बना दिया जाता है। हिंदी फिल्मों में मुक्केबाजी की एक परंपरा रही है। मास्टर विट्ठल से लेकर धर्मेंद्र तक, उनके बेटे सनी देओल, अजय देवगन और सुनील शेट्टी तक मुक्केबाजी वाली फिल्में हमेशा से दर्शकों को अपनी ओर खींचती रही हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारे पास मुख्य धारा की एक्शन फिल्मों का पूरा लेखा जोखा नहीं है। 1988 में भी Commando नामक एक फिल्म आई थी, जिसमें मिथुन चक्रवर्ती और मंदाकिनी मुख्य भूमिकाओं में थे। इस तरह की फिल्मों में रोमांस, कॉमेडी, ड्रामा और कभी-कभी तो सस्पेंस का भी तड़का लगता रहता है। लेकिन इस फिल्म में तो शुरू से आखिर तक बस एक्शन ही एक्शन है। आज भारत में सिक्स पैक्स और बाइसेप्स के लिए जो क्रेज है, वैसा ही क्रेज 1980 के दशक में अमेरिका में अर्नाल्ड श्वार्ज़नेगर और सिल्वेस्टर स्टैलोन के दौर में हुआ करता था। वे मसल्स और सामेस के देवता कहलाते थे, लेकिन इसके बावजूद उनकी फिल्में विचारों और कहानियों से खाली नहीं होती थी। स्टैलोन तो रॉकी के लिए ऑस्कर के लिए भी नामांकित हुए थे, लेकिन इस फिल्म को एक ही पुरस्कार मिल सकता है और वह यह कि हमें सलमान खान, अक्षय कुमार जैसे 50 की उम्र की ओर बढ़ते सितारों से सप्लीमेंट्स और स्टेरॉइड्स पर पलने वाले बढ़ाते मसल्स से हमें बचा सकती है। लेकिन इस बेसिर पैर की एक्शन फिल्म के हीरो Vidyut Jammwal, जो चौंतीस साल के हैं, ने अपना काम बखूबी निभाया है। फिल्म की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि फिल्म के सारे स्टंट उन्होंने खुद बिना किसी की मदद किए किए हैं, लेकिन आप ये स्टंट घर पर मत आजमाइएगा, क्योंकि केवल विद्युत ही उन्हें कर सकते हैं। वे Commando हैं। जो लोग नहीं जानते कि Commando क्या होता है, उन्हें कर्नल बताते हैं। Commando वह होता है जिसका वजन पैंसठ किलो होता है, लेकिन जो बीस हज़ार फीट की ऊंचाई से कूद जाता है और पचास किलो वजन उठाकर साठ किलोमीटर तक दौड़ जाता है। यही वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है, यानी कि वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है। अच्छा, ऐसा क्या? तो एक काम कीजिए, Commando को लेकर एक ठीक ठाक फिल्म बनाइए, हम उसे भी देखना चाहेंगे। एक्शन फिल्म के तौर पर प्रचारित Commando का एक्शन रोमांचित करता है। Vidyut Jammwal में बिजली की गति और चकमा है।
एक्शन दृश्यों में उनकी स्फूर्ति देखते ही बनती है। एक्शन पसंद करने वालों को यह फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। भारतीय सेना के Commando को खो जाने से कहानी शुरू होती है। करणवीर डोगरा यानी Vidyut Jammwal का हेलीकॉप्टर नियमित अभ्यास के दौरान क्रैश कर जाता है। करण को नी करण को चीनी सेना के जवान गिरफ्तार कर लेते हैं। वे उसे जासूस समझते हैं। चीनी कैद में निश्चित मौत से बचकर करण भागता है और भारतीय सीमा में प्रवेश कर जाता है। वह पंजाब के एक गांव पहुंचता है। वहां उसकी भिड़त अनायास कुछ गुंडों से हो जाती है। वह एक लड़की को उससे बचाता है। बाद में वह लड़की उसके पीछे पड़ जाती है कि अब आगे भी बचाओ। इस कहानी के साथ हम देख चुके होते हैं कि इलाके का बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गांव की लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra से शादी करना चाहता है। सिमरन उसके चंगुल से बचने के लिए भागी है। इसके आगे की कहानी ए के सेवेंटी फोर और करण के संघर्ष की हो जाती है। करण किसी भी तरह सिमरन को ए के सेवेंटी फोर की गिरफ्त में नहीं आने देता देना चाहता। वो अपनी Commando ट्रेनिंग का भरपूर फायदा उठाता है और ए के सेवेंटी फोर के दांत खट्टे कर देता है। फिल्म में लंबे और रोमांचक चेज सीन हैं। पहाड़, नदी, नाले और जंगल में ऐसे दृश्यों के लिए जरूरी एक्शन है। करण की ताकत और स्फूर्ति से लग जाता है कि वह ए के सेवेंटी फोर पर भारी पड़ेगा। Commando में Vidyut Jammwal के साथ Jaideep Ahlawat की तारीफ करनी होगी। दोनों के एक्शन और अदायगी पर ही पूरी फिल्म टिकी है। सिमरन फिल्म में एक्शन और चेज का कारण बनती हैं। इस भागदौड़ में सिमरन और करण का रोमांस भी हो जाता है। सिमरन की भूमिका में नई होने के बावजूद Pooja Chopra अच्छी लगती हैं। उनमें एक रवानी है। यह फिल्म शुद्ध एक्शन फिल्म है। डिसुम डिसुम डिश क्यों। चूँकि हिंदी में रोमांस किए बगैर नायक हीरो नहीं बन सकता, इसलिए फिल्म में गैर जरूरी रोमांस भी है। अब रोमांस है तो रोमांटिक गीत अनिवार्य हो जाते हैं, लेकिन Commando को रोमांटिक गाने गाते देखना उचित नहीं लगता। फिल्म के क्लाइमैक्स में करण का भाषण भी जबरदस्ती जोड़ा हुआ लगता है। निर्भीक होने के कारण का पाठ फिजूल है। Commando Movie में क्या अच्छाइयाँ हैं, आइए जानते हैं। शानदार ढंग से कोरियोग्राफ किए गए एक्शन सीक्वेंस, Vidyut Jammwal, कुछ फारुवान वन लाइनर्स और Jaideep Ahlawat का खलनायक अभिनय। क्या बुरा है। डेब्यूटेंट Pooja Chopra की जिब्रिश बकबक, ढीला प्लॉट, अंतर्निहित कहानी के लिए कम चमक उपचार और अनावश्यक आइटम गीत सिर्फ इसके लिए धराशायी हो गया। लो ब्रेक एक नहीं, अगर आपको एक्शन पसंद है तो एक बार शायद अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं। Commando को पूरी तरह से Vidyut Jammwal की फिल्म है, जो उन्हें अपनी मार्शल आर्ट प्रतिभा को अपार आत्मविश्वास और पूर्ण मात्रा के में प्रदर्शित करने के लिए मंच प्रदान करती है। यह निश्चित रूप से देखने लायक है। ठीक ठाक आप एक पैरा Commando अधिकारी करणवीर डोंगरा यानी Vidyut Jammwal के जीवन में आ जाते हैं, जो चीनी क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जो उसे एक भारतीय जासूस के रूप में बुलाकर सिस्टम में हेरफेर करता है, जबकि उसका देश उसे और उसकी विश्वसनीयता को अस्वीकार करता है। उसके दुर्भाग्य के समानांतर जिला दलेर कोट, जो स्थानीय गुंडा ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat से परेशान है, जिसे सिमरत यानी Pooja Chopra से गहरा प्यार है। राजनीतिक लाभ और मुनाफे के कारण वह कहानी की महिला प्रेम से प्राप्त कर, कर सकता है। सिमरत भागने की कोशिश करती है और पलायनवादी करण से मिलती है, जो एके की बेड़ियों से दूर भागने में उसकी मदद करने की कसम खाता है। इसके बाद दिल्ली और इसके बाद बिल्ली और चूहे का पीछा होता है। बहुत सारे खेल नाटकों और भीषण एक्शन दृश्यों के साथ खत्म होने की लड़ाई जो सही पंच में पैक होती है। कुछ बहुत हत्यारे पंथ लेख लेख से खेल खेल में बाहर एक स्लाइस की तरह हैं। इस सब हुलाबों के बीच यह दो मुख्य पात्रों के बीच पनप रहा नरम और संकोची प्रेम है, जो पूरी तरह से एक अलग रास्ता अपनाता है, क्योंकि करण को मौत के घाट उतार दिया जाता है। क्या करण वापस आएगा और अपनी प्रेमिका को एके से बचाएगा? क्या वह सम्मान को फिर से हासिल कर पाएगा जिसका वह हकदार था, लेकिन अंततः भ्रष्ट राजनीतिक भारतीय दिमाग की उपज के हाथों खो गया। हालाँकि फिल्म सहने योग्य है, एक निश्चित Vidyut Jammwal और उनके साधारण स्टंट के लिए धन्यवाद, लेकिन Commando स्क्रिप्ट के मोर्चे पर विफल रहता है क्योंकि कथा बहुत ढीली है। कम मनोरंजक कहानी और अधिकांश हिस्सों में भावनाओं की प्रचुर कमी के साथ स्क्रिप्ट को प्रमुख रूप से पसंद नहीं किया जाता। संवाद काम आते हैं और प्रभाव पैदा करते हैं। मर्दानगी लाइन से लेकर हैवी कोट और क्लिच, आदमी उठ जाता है। लाइन को नया रूप दिया गया है। विद्युत और जयदीप ने फिल्म में से अच्छी लाइनें साझा की हैं, जबकि सिमरत के माता-पिता उसकी आँखों के सामने एक दुर्घटना में बेरहमी से मारे जाते हैं। वह केवल चौड़ी आँखों से देखती है, बामुश्किल एक बार भी करुणा या हानि की भावना को जगाती है। उसके अलावा चरमोत्कर्ष जहाँ महिला शक्ति को फटकारने की उम्मीद थी, उच्च ऑक्टेन एक्शन दृश्यों में भारी फिल्म में Pooja Chopra के थप्पड़ गंभीर रूप से सपाट और और भी बहुत कुछ, क्योंकि वह कुछ खो देती हैं और फिर भी चारों को हंसाने का प्रबंधन करती हैं। मूर्ख या द्व्यर्थी, आप इसे इसमें से जो भी कह सकते हैं, अपचनीय है। Commando निश्चित रूप से एक One Man Army है। यहाँ जिस शख्स की बात हो रही है उसका नाम है Vidyut Jammwal. Jammwal जिन्होंने लगभग डेढ़ साल पहले पूरी ताकत से सभी का दिल लूट लिया था, अपनी विशाल प्रतिभाओं को सामने लाते हैं। इस दशक में सर्वश्रेष्ठ एक्शन प्रदर्शनों में से एक देते हैं, छतों पर चढ़ने से लेकर सरकने वाली कार की खिड़कियों से गुजरने तक। बी-टाउन के इस हंक ने रजनीकांत की स्टाइल, लेकिन बहुत अधिक फलने फूलने और दृढ़ विश्वास के साथ इसे आसान बना दिया। स्पष्ट रूप से नया खिलाड़ी जो बॉलीवुड में उपहार में मिला है, विद्युत हर एक्शन सेट पीस के साथ दर्शकों को लुभाने में कामयाब होते हैं, जो स्पष्ट रूप से उनके लिए तैयार किया गया है। और उस आश्चर्यजनक रूप से गढ़े हुए हॉट बॉडी के साथ यह एक्शन सुपरमैन यहाँ करने के लिए हैं। Pooja Chopra ठीक ठाक प्रदर्शन करती हैं, जिसमें हाईलाइट करने के लिए कुछ खास नहीं है, क्योंकि वह करीना के जब we met की पंक्तियों को ठेठ पेड़ गीत अवतार में प्रतिनिधित्व करने की कोशिश करती हैं।
अपेक्षित रूप से यह बुरी तरह विफल रही। Jaideep Ahlawat खतरनाक एके के रूप में दर्शकों को एक मोहक खलनायक अभिनय के साथ चौंकाते हैं, बिना उनकी आँखों के और संता बंता के चटकुले मोड के उनका अचानक प्रकोप फिल्म की प्रफुल्लित करने वाली सामग्री को भी जोड़ता है। जाहिर तौर पर एक फिल्म Vidyut Jammwal Dilip Ghosh के लिए बनाई गई है, क्योंकि निर्देशक के पास करने के लिए बहुत कम है, क्योंकि फिल्म नाटकीय दृश्यों की तुलना में एक्शन दृश्यों पर अधिक उछाल देती है। फिर भी लड़की को बचाने और जंगल से गुंडे को भगाने के बारे में साजिश कोयला किसी को याद दिल, कोयला फिल्म की याद दिलाती है। निर्देशक द्वारा आधे अधूरे निर्देशन और अभावपूर्ण व्यवहार के सौजन्य से बहुत कम है। मनन शाह का संगीत ऐसा नहीं है कि अमिताभ शुक्ला का संपादन तेज होने के साथ साथ कुछ हिस्सों में दिलचस्प भी है। हिमाचल पंजाब सीमा के जंगली इलाकों में सेट सुजल शाह की खूबसूरत सिनेमाटोग्राफी जीवन को प्रभावित करती है और फिल्म में चमकीले व्यर्थ का फर्श करती है, स्पर्श करती है। फिर भी सोने पर सुहागा निश्चित रूप से Vidyut Jammwal और उनकी टीम द्वारा शानदार ढंग से कोरियोग्राफ और फिल्माए गए मौत को मात देने वाले एक्शन सीन और स्टंट होंगे। Vidyut Jammwal के लिए Commando देखें, क्योंकि यह एक बेजोड़ एक्शन से भरपूर प्रदर्शन के लिए अपना दिल और दिमाग लगाते हैं। आसानी से खुद को खिलाड़ी टैग के नए दावेदार के रूप में स्थापित कर लेते हैं। लेकिन अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं तो आप फिल्म को नापसंद कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास देने के लिए और कुछ नहीं है। करणवीर डोंगरा इंडियन आर्मी का Commando है और दुर्घटनावश वह चीन की सीमा में घुस जाता है। वह पकड़ा जाता है। चीनियों को यह विश्वास नहीं दिला पाता कि उसकी नीयत में कोई खोट नहीं है और यह सब अनजाने में हुआ है। चीनी सोचते हैं कि करणवीर को यदि वे भारतीय जासूस के रूप में पेश करें तो भारतीय सरकार को नीचा दिखाया जा सकता है। दूसरी ओर भारतीय समझ सरकार समझ जाती है कि करण की बात नहीं सुनी जाएगी, लिहाजा वह करण का आर्मी रिकॉर्ड मिटा देती है और उसके बावजूद उसे इनकार करती है। करण किसी तरह चीनियों को चकमा देने में सफल रहता है और लोपचा बॉर्डर से हिमाचल प्रदेश में घुसता है। किन्नौर होते हुए पठानकोट जाना चाहता है, जहां उसका बेस है। हिमाचल पंजाब बॉर्डर क्रॉस करते ही उसकी मुलाकात सिमरित से होती है। सिमरित अमरल कंवल सिंह के गुंडों से बचकर भाग रही होती है। अमृत कंवल सिंह अपने राजनीतिक लाभ के लिए किसी भी तरह सिमरित से शादी करना चाहता है। अमृत के गुंडे सिमरित का पीछा करते हुए वहां आ पहुंचते हैं। करण उन्हें चेतावनी देता है, लेकिन वे नहीं मानते। बदले में करण के हाथों उन्हें जमकर मार खानी पड़ती है। सिमरित का कहना है कि करण ने उसके लिए और मुश्किलें खड़ी कर दी हैं और जब तक वह अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करेगी तब तक करण को उसके साथ रहना होगा। सिमरित का पीछा करते हुए अमृत कंवल आ धमकता है और अंधेरिया ब्रिज पर सिमरित को करण के साथ देखता है। कोई चारा न देख सिमरित और करण पुल से नदी में छलांग लगा देते हैं, बहते हुए जंगल जा पहुंचते हैं। सिमरित की कहानी करण सुनाता है और उसकी मदद करने का आश्वासन देता है। जंगल में वे सभी बाहर निकलने की सोचते हैं, तब तक कि अमृत का गुस्सा ठंडा न पड़ जाए। दूसरी ओर अमृत उनका पीछा करना जारी रखता है। अब चूहे बिल्ली का खेल अमृत और उसके आदमी तथा सिमरित करण के बीच शुरू हो जाता है। क्या करण खतरनाक अमृत को अपने आप को ए के सेवेंटी फोर कहता है से कहता है से बचा पाएगा? यह इस फिल्म की कहानी है। Commando A one man army Dilip Ghosh द्वारा निर्देशित और Vipul Amrutlal Shah और Reliance Entertainment द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की action thriller film है। यह Commando film श्रृंखला की पहली किस्त है। फिल्म में Vidyut Jammwal, Pooja Chopra और Jaideep Ahlawat मुख्य भूमिकाओं में हैं। Jammwal जो Kalaripayattu की भारतीय मार्शल आर्ट में प्रशिक्षित हैं, फिल्म के एक्शन दृश्यों में अपने स्टंट और मार्शल आर्ट खुद करते हैं। निर्देशक, इसको निर्देशित किया था Dilip Ghosh ने और इसमें संगीत दिया था मनन शाह और प्रसाद साठे ने। इस फिल्म का बजट था 170 मिलियन और इसकी कुल कमाई हुई थी दो सौ उनहत्तर मिलियन। फिल्म करण के इर्द गिर्द घूमती है, जो एक भारतीय पैरा एस एफ कैप्टन है जो चीनी हिरासत से भाग गया था। सिमरित नाम की एक महिला से मिलता है जिसका ए के सेवेंटी फोर नाम के एक गैंगस्टर और उसके गुंडे पीछा कर रहे हैं। यह जानकर कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए सिमरित से जबरन शादी करने पर तुली हुई है, करण हस्तक्षेप करता है और उसकी रक्षा करता है क्योंकि वे जंगल में गहरे तक पीछा करते हैं, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के गुर्गों से लड़ने के लिए अपने मार्शल आर्ट युद्ध कौशल का उपयोग करता है। यह फिल्म 12 अप्रैल 2013 को नाटकीय रूप से रिलीज हुई थी। इसके बाद दो सीक्वल आए, Commando two the black money trail जो कि 2017 में आई थी और Commando थ्री जो कि 2019 में आई थी। कहानी पैरा एसएफ के कप्तान करण सिंह डोंगरा को चीनी अधिकारियों ने तब पकड़ लिया जब उसका हेलीकॉप्टर नियमित प्रशिक्षण अभ्यास के दौरान चीनी सीमा पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। करण और उसके वरिष्ठ चीनी को पूर्व की मासूमियत को समझने में असमर्थ है और चीनी भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम करने के लिए करण को जासूस के रूप में ब्रांड करने का फैसला करते हैं। यह महसूस करते हुए कि चीनी अनुपालन नहीं करेंगे, भारत सरकार ने भारतीय सेना को करण के रिकॉर्ड, पहचान को मिटाने और उसके अस्तित्व को नकारने का आदेश दिया। चीनी सेना द्वारा करण को एक साल तक प्रताड़ित किया जाता है, लेकिन बाद में चीनी सैन्य अदालत में ले जाते समय वह भाग निकलता है। वह सिमरत नाम की एक महिला से मिलता है जो खूंखार गैंगस्टर अमृत कंवल ए के सेवेंटी फोर सिंह और उसे गुंडों से भाग रही है। करण ए के सेवेंटी ए के फोर्टी सेवन के राजनेता भाई के नेतृत्व वाले गुंडों से लड़कर उसे बचाता है। वह सिमरत को उसकी सुरक्षा के लिए शहर से बाहर ले जाने का फैसला करता है, लेकिन खुद को ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडों से एक पुल पर घिरा हुआ पाता है। अधिक संख्या में और अधिक बंदूक के कारण वह सिमरत के साथ नदी में कूद जाता है, दो जो बाद में बताता है कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए उससे शादी करना चाहता था। सिमरत ने खुलासा किया कि ए के सेवेंटी फोर का उसके गृह नगर पर पूरा नियंत्रण है, जहां वह डर के मारे लोहे की मुट्ठी से शासन करता है। करण सिमरत की मदद करने का फैसला करता है। ए के सेवेंटी फोर जंगल में दोनों का पीछा करने के लिए अपने संसाधनों का उपयोग करता है, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के आदमियों से लड़ने के लिए जंगल युद्ध में अपनी विशेषता का उपयोग करता है। हालाँकि काफ़ी देर तक पीछा करने के बाद करण को ए के सेवेंटी फोर ने पकड़ लिया, जिससे उसे गोली मार दी और उसे एक चट्टान से नीचे फेंक दिया। फिर वह सिमरित के माता पिता को चेतावनी के तौर पर मार देता है। गिरने से बचने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को पीछे चला जाता है। अपने गुर्गों और चीनी द्वारा भेजे गए थेबा नाम के एक हत्यारे का मुकाबला करने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को हरा देता है और सिमरित को बचा लेता है। करण पकड़े गए ए के सेवेंटी फोर को शहर के चौराहे पर ले जाता है, जहां ए के सेवेंटी फोर की जेब में मौजूद पुलिस द्वारा उसे लगभग नाकाम कर दिया जाता है, लेकिन समय रहते अपने पूर्व वरिष्ठ अधिकारी कर्नल द्वारा बचा लिया जाता है। लेकिन सिन्हा करण ए के सेवेंटी फोर को लटकाने और मारने के लिए आगे बढ़ता है। करण फिर शहर के लोगों को निडर होने और ए के सेवेंटी फोर जैसे लोगों से नहीं डरने के लिए कहता है, जो डर से शासन करते हैं। करण खुद को कर्नल सिन्हा के सामने आत्मसमर्पण कर देता है, जहां वह सिमरित को अपना असली नाम बताता है और वापस आने का वादा करता है। Vidyut Jammwal, जिसने कप्तान करणवीर यानी करण सिंह डोगरा के पैरा एसएस के रूप में रोल निभाया है। पूजा हेगड़े जो कि सिमरित कौर के रूप में रोल निभाया है। Jaideep Ahlawat अमृत जो कि एक फोर्टी सब forty four seventy four colonel के रूप में एक खूंखार गैंगस्टर के रूप में भूमिका निभाई है। अगर बात करें इसके संगीत की तो Commando का साउंड ट्रैक एल्बम 28 मार्च 2013 को लोकप्रिय डिजिटल संगीत प्लेटफॉर्म आईट्यून्स और अमेजन पर डिजिटल डाउनलोड के रूप में जारी किया गया था। इसमें पाँच मूल ट्रैक शामिल थे। संगीत मन्नान शाह द्वारा रचित था, जिसके बोल मयूरपुरी द्वारा लिखे गए थे, जबकि पृष्ठभूमि स्कोर प्रसाद सस्ते द्वारा बनाया गया था। इस फिल्म में कुल चार गाने थे, लठ जवान, सावन बैरी, मुंगडा और लीना देना, जिसे गाया था ध्रुव संसारी, राहत फतेह अली खान, सुनिधि चौहान और दलेर मेहंदी ने। रिलीज होने पर Commando ने आलोचकों से मिश्रित सकारात्मक समीक्षा प्राप्त की। रिव्यू बोल डॉट कॉम पर इसे प्रमुख साइटों के औसत समीक्षा लेकर थ्री आउट ऑफ फाइव मिला, जबकि बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने Commando को पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और कहा, एक हाई वोल्टेज एक्शन फेयर जो रसिक यानी स्पंदित और कुछ एड्रेनालाईन पंपिंग स्टंट के साथ पैक किया गया है। The times of India की मीना अय्यर ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार देकर यह टिप्पणी की कि युगों में पहली बार एक्शन सीन पूरी तरह से कायल है। इंडियन एक्सप्रेस की सुभा गुप्ता ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और सम्मानित किया गया, यह देखते हुए कि एक एक्शन फिल्म में गीत और नृत्य के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। इसमें कोई दिमाग नहीं है, इसमें एक कहानी भी है जो चरमराती है। इन परेशानियों को कम करते हुए यह एक शुद्ध एड्रेनालाईन रस होता है। एनडीटीवी के सैबल चटर्जी ने इसे पाँच में से दो स्टार दिए और टिप्पणी की कि Commando में स्पष्ट रूप से डाले गए सभी बहादुर तकनीकी प्रयासों के बावजूद अंतिम परिणाम पर्याप्त रूप से सम्मोहक नहीं है।
इन डॉट कॉम की अलीसा कोएल्हो ने यह कहते हुए फिल्म को 2.5 स्टार दिए, Commando one man army one man show है, जहां विद्युत अपना सारा भार अपने कंधों पर उठाते हैं। फिल्म ने अपने शुरुआती दिन में लगभग 35 मिलियन की कमाई की। फिल्म ने अपने पहले सप्ताहांत में 113 मिलियन की कमाई की। अपने पहले सप्ताहांत में इसने लगभग एक सौ तिहत्तर मिलियन रुपए कमाए और सिंगल स्क्रीन में अच्छा व्यवसाय किया। नामलेस मीडिया फिल्म के जर्मन वितरक ने अगस्त 2019 में चार सीमित संस्करण मीडिया पुस्तकें जारी की, जिसमें मूल अनकट संस्करण के अलावा एक पूर्ण एक्शन संस्करण शामिल था। इस वैकल्पिक कट के गाने और इंटरमिशन यार्ड को हटा दिया जाता है। फिल्म की सफलता के बाद इसे दो सीक्वल प्राप्त हुए। Commando टू शीर्षक पहली वाली फिल्म 2017 में रिलीज हुई थी, जबकि Commando थ्री 2019 में रिलीज हुई थी। Commando a one man army शायद रियल से लगने वाले कुछ एक्शन सीन हटा दिए जाएं तो यह एक रीजनल सिनेमा की दोयम दर्जे जैसी वाली फिल्म हो जाएगी। फिल्म की एकमात्र खूबसूरती उसका एक्शन है। इस एक्शन को कंप्यूटर या ग्राफिक्स डिजाइन के जरिए नहीं बल्कि रियल तरीके से शूट किया गया है। लगता है कि वाकई में कोई आदमी 10-20 गुंडों को पीट रहा है। इस एक्शन दृश्यों के अलावा यह फिल्म अपनी कहानी, उसे कहने के अंदाज और अभिनय तीनों ही क्षेत्रों में बुरी तरह से मात खाती है। फिल्म में जो बातें फ्लैशबैक में होनी चाहिए वहां से यह फिल्म शुरू होती है। फिल्म में घटनाओं को दिखाने का सीक्वेंस भी फिल्मी न होकर एक अपराध समाचार जैसा सपाट लगता है। फिल्म में लीड रोल कर रहे Vidyut Jammwal एक्शन दृश्यों में जितने अच्छे और सहज लगते हैं, अभिनय करने के मामले में उतने ही कमज़ोर और बनावटी। फिल्म एक्शन दृश्यों पर इतनी आश्रित है कि गानों में भी विद्युत डांस नहीं बल्कि एक्शन कर रहे होते हैं। कोई भी फिल्म कुछ अच्छे दृश्यों का कोलाज बनकर अच्छी नहीं बनाई जा सकती। यह बात फिल्म के निर्देशक Dilip Ghosh को अंत तक समझ में नहीं आती। यह कहानी भारतीय सेना के Commando करण यानी Vidyut Jammwal की है। नियमित अभ्यास के दौरान करण का हेलीकॉप्टर चीन के सीमा के पास क्रैश हो जाता है। चीनी सेना उसे भारत का जासूस समझकर गिरफ्तार कर लेती है। लंबी यातना के बाद करण वहां से भाग निकलता है। वहां से निकलकर वह पंजाब के एक कस्बे सियालकोट पहुंचता है। वहां बस स्टॉप पर उसे घर से भागी हुई एक लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra मिलती है। उसके पीछे उस इलाके के बड़े बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गुंडे लगे हैं। करण पूजा को उन गुंडों से बचाता है। अब ए के सेवेंटी फोर का दुश्मन पूजा के साथ करण भी है। करण पूजा को लेकर जंगल में भाग जाता है। ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडे जंगल में भी उसका पीछा करते हैं। यहाँ करण और ए के सेवेंटी फोर के आदमियों के बीच कई बार मुठभेड़ होती है। कई फिल्मों की तरह यहाँ भी चुप से रहने वाले करण पर बातूनी सिमरन फिदा हो जाती है। फिल्म के क्लाइमैक्स में यह दिखाया जाता है कि करण किस तरह से ए के सेवेंटी फोर को सियालकोट के चौराहे पर सारे आम फांसी देता है, जो कि अस्सी के दशक की फिल्मों जैसा लगता है। यदि खालिस अभिनय की बात की जाए तो ए के सेवेंटी फोर का किरदार निभाने वाले Jaideep Ahlawat सब पर भारी पड़े हैं। सफ़ेद आंखों वाला ऐसा इंसान जो किसी का कत्ल करते समय उसे संता बंता के जोक सुनाता है, दर्शकों को डराता भी है और हंसाता भी। फिल्म का लीड रोल करने वाले Vidyut Jammwal ने एक्शन दृश्यों में अपनी खूबी दिखाई है, ऐसा एक्शन जो रियल भी लगे और प्रभावी भी। लेकिन जहां बात अभिनय की आती है, विद्युत खामोश से हो जाते हैं। कुछ डायलॉग जो उन्हें बुलवाए गए हैं वह अच्छे होते हुए भी अपनी चमक खो देते हैं। एक गाने में भी उनका एक्शन नुमा डांस करना मजाकिया लगता है। 2009 में मिस वर्ल्ड रही Pooja Chopra की यह पहली फिल्म है। पूजा सुंदर तो लगती है पर अभिनय बिल्कुल नहीं कर पाती। अपने माँ बाप के मरने की बात वह उस अंदाज में कहती हैं जिस अंदाज और संजीदगी से लोग घर की चाबी खो जाने की बात कहते हैं। लगता है कि संवाद पूजा के मुंह में ठूंस दिए गए थे और उन्होंने बस उन्हें मुंह से किसी तरह से निकाल दिया है। फिल्म से थोड़ा बहुत इत्तेफाक रखने वाले दर्शकों को यह बार बार लगेगा कि यह निर्देशक की पहली फिल्म है। हिंदी फिल्मों में दर्जनों बार प्रयोग किए गए कई सीन उठाकर यहाँ डाल दिए गए हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब विलन की गोली से घायल हुआ हीरो दोबारा उसे बदला लेने के लिए लौटता है तो बैकग्राउंड में चढ़ता हुआ सूरज दिखाना मजाकिया और भद्दा सा लगता है। Dilip Ghosh की मजबूती एक्शन दृश्यों में दिखती है। एक्शन दृश्यों को रियल तरीके से दिखाने के अलावा दिलीप हर जगह कमज़ोर और पुरानी फिल्मों की नकल करते हुए दिखते हैं। फिल्म का अंत और उस अंत के तरीके को भांप चुके दर्शक जब फिल्म में ख़त्म होने का इंतजार करते हैं तो उसी समय आया एक आइटम सॉन्ग उन्हें इरिटेट कर देता है। दिलीप को कहां पर क्या दिखाना है यह कला भी सीखनी होगी। राहत फ़तेह अली खान द्वारा गाया गया गाना सावन बैरी सुनने में अच्छा लगता है, बाकी सारे गाने कमज़ोर और बकवास हैं। यदि आप कुछ ऐसे एक्शन सीन देखना चाहते हैं जो वाकई रियल लगे तो आप ये फिल्म ज़रूर देखें। एक्शन दृश्य के अलावा फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है। यदि एक्शन ही एक्शन देखना हो तो एक पूरी फिल्म क्यों देखें, मार्शल आर्ट क्यों ना देखें। जब हम इस फिल्म में दो घंटे से भी अधिक समय तक हड्डियों की चरमराहट और हवा में उड़ते मनुष्यों के नॉन स्टॉप दृश्यों और चीख पुकार को झेलते रहते हैं तो आखिरकार हमें समझ आता है कि वास्तव में यह एक प्रकार का निहायत ही उबाऊ मोर्टल कॉम्बैट वीडियो गेम था, जिसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते थे, जिसमें आपके हाथ में कंसोल कभी नहीं आता और पर्दे पर दिखाई दे रहा हीरो हर बार जिंदा बच जाता है, चाहे उसे पेट में गोली लगी हो या फिर कहीं और, या फिर सिर के बल पहाड़ से नीचे क्यों ना फेंक दिया जाए। वास्तव में यह एक वीडियो गेम जैसा ही है। फिल्म का विलन अंत में हीरो से एक और मुकाबला करने को कहता है ताकि वह आखिरी लेवल पार करके आखिरकार राजकुमारी को जीत ले। निश्चित ही आखिरी स्टेज में हीरो का सीधा मुकाबला विलन से ही है, जो बिना गन उठाए मैदान में चला आता है, जबकि वह मार्शल आर्ट से भी बहुत माहिर नहीं है। लेकिन कोई गलती मत कीजिएगा, यह विलन बहुत ही खतरनाक है। जरा उसकी कहानी पर तो गौर फरमाइए। अमावस की रात को पैदा हुआ, शैतान के घर शैतान। वह अपनी आंखों की पुतलियों के बिना भी देख सकता है।
और दिलेर कोट नाम एक पंजाबी कस्बे में उसकी हुकूमत है, जहाँ वह नौजवानों को सस्ते ड्रग्स बेचता है और कस्बे के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को अपने चीफ चमचे और खास आदमी के रूप में नियुक्त कर लेता है। हीरो एक आर्मी मैन है। उसका कहना है कि वह भारत की सीमा रेखा की रक्षा कर सकता है, लेकिन उसके लिए यह ज़्यादा ज़रूरी है कि वह पहले अंदर की सफाई करे। राजनेताओं ने इस आर्मी कैप्टन के साथ बहुत बुरा किया था। वह एक रूटीन एक्सरसाइज के दौरान चीन की सरहद में दाखिल दाखिल हो जा, हो गया था। नेताओं के खुलेआम उसे पहचानने से इनकार कर दिया। अब उसे बदला लेना ही होगा। लेकिन इसी दौरान वह दिलर कोट में एक ऐसे खतरनाक डान के चुंगल से खूबसूरत लड़की को भी छुड़ा लेता है, जो महज मंझे हुए लोगों की जान लेता है और अपने शिकार को एम एम एस पढ़कर सुनाता है ताकि उसकी मौत तनिक आसान हो जाए। फिल्म में अधिकांश समय हीरो और विलन वाकी टाकी पर एक दूसरे पर जुमले जोड़ते रहते हैं। हीरोइन हीरो को हौसला दिलाती रहती है। वे जंगल में हैं और विलन के आदमी उनका पीछा कर रहे हैं। एक एक करके विलन के इन सभी आदमियों का कमज़ोर बना दिया जाता है। हिंदी फिल्मों में मुक्केबाजी की एक परंपरा रही है। मास्टर विट्ठल से लेकर धर्मेंद्र तक, उनके बेटे सनी देओल, अजय देवगन और सुनील शेट्टी तक मुक्केबाजी वाली फिल्में हमेशा से दर्शकों को अपनी ओर खींचती रही हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारे पास मुख्य धारा की एक्शन फिल्मों का पूरा लेखा जोखा नहीं है। 1988 में भी Commando नामक एक फिल्म आई थी, जिसमें मिथुन चक्रवर्ती और मंदाकिनी मुख्य भूमिकाओं में थे। इस तरह की फिल्मों में रोमांस, कॉमेडी, ड्रामा और कभी-कभी तो सस्पेंस का भी तड़का लगता रहता है। लेकिन इस फिल्म में तो शुरू से आखिर तक बस एक्शन ही एक्शन है। आज भारत में सिक्स पैक्स और बाइसेप्स के लिए जो क्रेज है, वैसा ही क्रेज 1980 के दशक में अमेरिका में अर्नाल्ड श्वार्ज़नेगर और सिल्वेस्टर स्टैलोन के दौर में हुआ करता था। वे मसल्स और सामेस के देवता कहलाते थे, लेकिन इसके बावजूद उनकी फिल्में विचारों और कहानियों से खाली नहीं होती थी। स्टैलोन तो रॉकी के लिए ऑस्कर के लिए भी नामांकित हुए थे, लेकिन इस फिल्म को एक ही पुरस्कार मिल सकता है और वह यह कि हमें सलमान खान, अक्षय कुमार जैसे 50 की उम्र की ओर बढ़ते सितारों से सप्लीमेंट्स और स्टेरॉइड्स पर पलने वाले बढ़ाते मसल्स से हमें बचा सकती है। लेकिन इस बेसिर पैर की एक्शन फिल्म के हीरो Vidyut Jammwal, जो चौंतीस साल के हैं, ने अपना काम बखूबी निभाया है। फिल्म की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि फिल्म के सारे स्टंट उन्होंने खुद बिना किसी की मदद किए किए हैं, लेकिन आप ये स्टंट घर पर मत आजमाइएगा, क्योंकि केवल विद्युत ही उन्हें कर सकते हैं। वे Commando हैं। जो लोग नहीं जानते कि Commando क्या होता है, उन्हें कर्नल बताते हैं। Commando वह होता है जिसका वजन पैंसठ किलो होता है, लेकिन जो बीस हज़ार फीट की ऊंचाई से कूद जाता है और पचास किलो वजन उठाकर साठ किलोमीटर तक दौड़ जाता है। यही वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है, यानी कि वह एक हज़ार सैनिक की फौज के बराबर होता है। अच्छा, ऐसा क्या? तो एक काम कीजिए, Commando को लेकर एक ठीक ठाक फिल्म बनाइए, हम उसे भी देखना चाहेंगे। एक्शन फिल्म के तौर पर प्रचारित Commando का एक्शन रोमांचित करता है। Vidyut Jammwal में बिजली की गति और चकमा है।
एक्शन दृश्यों में उनकी स्फूर्ति देखते ही बनती है। एक्शन पसंद करने वालों को यह फिल्म अवश्य देखनी चाहिए। भारतीय सेना के Commando को खो जाने से कहानी शुरू होती है। करणवीर डोगरा यानी Vidyut Jammwal का हेलीकॉप्टर नियमित अभ्यास के दौरान क्रैश कर जाता है। करण को नी करण को चीनी सेना के जवान गिरफ्तार कर लेते हैं। वे उसे जासूस समझते हैं। चीनी कैद में निश्चित मौत से बचकर करण भागता है और भारतीय सीमा में प्रवेश कर जाता है। वह पंजाब के एक गांव पहुंचता है। वहां उसकी भिड़त अनायास कुछ गुंडों से हो जाती है। वह एक लड़की को उससे बचाता है। बाद में वह लड़की उसके पीछे पड़ जाती है कि अब आगे भी बचाओ। इस कहानी के साथ हम देख चुके होते हैं कि इलाके का बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गांव की लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra से शादी करना चाहता है। सिमरन उसके चंगुल से बचने के लिए भागी है। इसके आगे की कहानी ए के सेवेंटी फोर और करण के संघर्ष की हो जाती है। करण किसी भी तरह सिमरन को ए के सेवेंटी फोर की गिरफ्त में नहीं आने देता देना चाहता। वो अपनी Commando ट्रेनिंग का भरपूर फायदा उठाता है और ए के सेवेंटी फोर के दांत खट्टे कर देता है। फिल्म में लंबे और रोमांचक चेज सीन हैं। पहाड़, नदी, नाले और जंगल में ऐसे दृश्यों के लिए जरूरी एक्शन है। करण की ताकत और स्फूर्ति से लग जाता है कि वह ए के सेवेंटी फोर पर भारी पड़ेगा। Commando में Vidyut Jammwal के साथ Jaideep Ahlawat की तारीफ करनी होगी। दोनों के एक्शन और अदायगी पर ही पूरी फिल्म टिकी है। सिमरन फिल्म में एक्शन और चेज का कारण बनती हैं। इस भागदौड़ में सिमरन और करण का रोमांस भी हो जाता है। सिमरन की भूमिका में नई होने के बावजूद Pooja Chopra अच्छी लगती हैं। उनमें एक रवानी है। यह फिल्म शुद्ध एक्शन फिल्म है। डिसुम डिसुम डिश क्यों। चूँकि हिंदी में रोमांस किए बगैर नायक हीरो नहीं बन सकता, इसलिए फिल्म में गैर जरूरी रोमांस भी है। अब रोमांस है तो रोमांटिक गीत अनिवार्य हो जाते हैं, लेकिन Commando को रोमांटिक गाने गाते देखना उचित नहीं लगता। फिल्म के क्लाइमैक्स में करण का भाषण भी जबरदस्ती जोड़ा हुआ लगता है। निर्भीक होने के कारण का पाठ फिजूल है। Commando Movie में क्या अच्छाइयाँ हैं, आइए जानते हैं। शानदार ढंग से कोरियोग्राफ किए गए एक्शन सीक्वेंस, Vidyut Jammwal, कुछ फारुवान वन लाइनर्स और Jaideep Ahlawat का खलनायक अभिनय। क्या बुरा है। डेब्यूटेंट Pooja Chopra की जिब्रिश बकबक, ढीला प्लॉट, अंतर्निहित कहानी के लिए कम चमक उपचार और अनावश्यक आइटम गीत सिर्फ इसके लिए धराशायी हो गया। लो ब्रेक एक नहीं, अगर आपको एक्शन पसंद है तो एक बार शायद अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं। Commando को पूरी तरह से Vidyut Jammwal की फिल्म है, जो उन्हें अपनी मार्शल आर्ट प्रतिभा को अपार आत्मविश्वास और पूर्ण मात्रा के में प्रदर्शित करने के लिए मंच प्रदान करती है। यह निश्चित रूप से देखने लायक है। ठीक ठाक आप एक पैरा Commando अधिकारी करणवीर डोंगरा यानी Vidyut Jammwal के जीवन में आ जाते हैं, जो चीनी क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जो उसे एक भारतीय जासूस के रूप में बुलाकर सिस्टम में हेरफेर करता है, जबकि उसका देश उसे और उसकी विश्वसनीयता को अस्वीकार करता है। उसके दुर्भाग्य के समानांतर जिला दलेरकोट, जो स्थानीय गुंडा ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat से परेशान है, जिसे सिमरत यानी Pooja Chopra से गहरा प्यार है। राजनीतिक लाभ और मुनाफे के कारण वह कहानी की महिला प्रेम से प्राप्त कर, कर सकता है। सिमरत भागने की कोशिश करती है और पलायनवादी करण से मिलती है, जो एके की बेड़ियों से दूर भागने में उसकी मदद करने की कसम खाता है। इसके बाद दिल्ली और इसके बाद बिल्ली और चूहे का पीछा होता है। बहुत सारे खेल नाटकों और भीषण एक्शन दृश्यों के साथ खत्म होने की लड़ाई जो सही पंच में पैक होती है। कुछ बहुत हत्यारे पंथ लेख लेख से खेल खेल में बाहर एक स्लाइस की तरह हैं। इस सब हुलाबों के बीच यह दो मुख्य पात्रों के बीच पनप रहा नरम और संकोची प्रेम है, जो पूरी तरह से एक अलग रास्ता अपनाता है, क्योंकि करण को मौत के घाट उतार दिया जाता है। क्या करण वापस आएगा और अपनी प्रेमिका को एके से बचाएगा? क्या वह सम्मान को फिर से हासिल कर पाएगा जिसका वह हकदार था, लेकिन अंततः भ्रष्ट राजनीतिक भारतीय दिमाग की उपज के हाथों खो गया। हालाँकि फिल्म सहने योग्य है, एक निश्चित Vidyut Jammwal और उनके साधारण स्टंट के लिए धन्यवाद, लेकिन Commando स्क्रिप्ट के मोर्चे पर विफल रहता है क्योंकि कथा बहुत ढीली है। कम मनोरंजक कहानी और अधिकांश हिस्सों में भावनाओं की प्रचुर कमी के साथ स्क्रिप्ट को प्रमुख रूप से पसंद नहीं किया जाता। संवाद काम आते हैं और प्रभाव पैदा करते हैं। मर्दानगी लाइन से लेकर हैवी कोट और क्लिच, आदमी उठ जाता है। लाइन को नया रूप दिया गया है। विद्युत और जयदीप ने फिल्म में से अच्छी लाइनें साझा की हैं, जबकि सिमरत के माता पिता उसकी आँखों के सामने एक दुर्घटना में बेरहमी से मारे जाते हैं। वह केवल चौड़ी आँखों से देखती है, बामुश्किल एक बार भी करुणा या हानि की भावना को जगाती है। उसके अलावा चरमोत्कर्ष जहाँ महिला शक्ति को फटकारने की उम्मीद थी, उच्च ऑक्टेन एक्शन दृश्यों में भारी फिल्म में Pooja Chopra के थप्पड़ गंभीर रूप से सपाट और और भी बहुत कुछ, क्योंकि वह कुछ खो देती हैं और फिर भी चारों को हंसाने का प्रबंधन करती हैं। मूर्ख या द्व्यर्थी, आप इसे इसमें से जो भी कह सकते हैं, अपचनीय है। Commando निश्चित रूप से एक One Man Army है। यहाँ जिस शख्स की बात हो रही है उसका नाम है Vidyut Jammwal. Jammwal जिन्होंने लगभग डेढ़ साल पहले पूरी ताकत से सभी का दिल लूट लिया था, अपनी विशाल प्रतिभाओं को सामने लाते हैं। इस दशक में सर्वश्रेष्ठ एक्शन प्रदर्शनों में से एक देते हैं, छतों पर चढ़ने से लेकर सरकने वाली कार की खिड़कियों से गुजरने तक। बी टाउन के इस हंक ने रजनीकांत की स्टाइल, लेकिन बहुत अधिक फलने फूलने और दृढ़ विश्वास के साथ इसे आसान बना दिया। स्पष्ट रूप से नया खिलाड़ी जो बॉलीवुड में उपहार में मिला है, विद्युत हर एक्शन सेट पीस के साथ दर्शकों को लुभाने में कामयाब होते हैं, जो स्पष्ट रूप से उनके लिए तैयार किया गया है। और उस आश्चर्यजनक रूप से गढ़े हुए हॉट बॉडी के साथ यह एक्शन सुपरमैन यहाँ करने के लिए हैं। Pooja Chopra ठीक ठाक प्रदर्शन करती हैं, जिसमें हाईलाइट करने के लिए कुछ खास नहीं है, क्योंकि वह करीना के जब we met की पंक्तियों को ठेठ पेड़ गीत अवतार में प्रतिनिधित्व करने की कोशिश करती हैं। अपेक्षित रूप से यह बुरी तरह विफल रही। Jaideep Ahlawat खतरनाक एके के रूप में दर्शकों को एक मोहक खलनायक अभिनय के साथ चौंकाते हैं, बिना उनकी आँखों के और संता बंता के चटकुले मोड के उनका अचानक प्रकोप फिल्म की प्रफुल्लित करने वाली सामग्री को भी जोड़ता है। जाहिर तौर पर एक फिल्म Vidyut Jammwal Dilip Ghosh के लिए बनाई गई है, क्योंकि निर्देशक के पास करने के लिए बहुत कम है, क्योंकि फिल्म नाटकीय दृश्यों की तुलना में एक्शन दृश्यों पर अधिक उछाल देती है। फिर भी लड़की को बचाने और जंगल से गुंडे को भगाने के बारे में साजिश कोयला किसी को याद दिल, कोयला फिल्म की याद दिलाती है। निर्देशक द्वारा आधे अधूरे निर्देशन और अभावपूर्ण व्यवहार के सौजन्य से बहुत कम है। मनन शाह का संगीत ऐसा नहीं है कि अमिताभ शुक्ला का संपादन तेज होने के साथ साथ कुछ हिस्सों में दिलचस्प भी है। हिमाचल पंजाब सीमा के जंगली इलाकों में सेट सुजल शाह की खूबसूरत सिनेमाटोग्राफी जीवन को प्रभावित करती है और फिल्म में चमकीले व्यर्थ का फर्श करती है, स्पर्श करती है। फिर भी सोने पर सुहागा निश्चित रूप से Vidyut Jammwal और उनकी टीम द्वारा शानदार ढंग से कोरियोग्राफ और फिल्माए गए मौत को मात देने वाले एक्शन सीन और स्टंट होंगे। Vidyut Jammwal के लिए Commando देखें क्योंकि यह एक बेजोड़ एक्शन से भरपूर प्रदर्शन के लिए अपना दिल और दिमाग लगाते हैं। आसानी से खुद को खिलाड़ी टैग के नए दावेदार के रूप में स्थापित कर लेते हैं। लेकिन अगर आप एक्शन के दीवाने नहीं हैं तो आप फिल्म को नापसंद कर सकते हैं, क्योंकि इसके पास देने के लिए और कुछ नहीं है। करणवीर डोंगरा इंडियन आर्मी का Commando है और दुर्घटनावश वह चीन की सीमा में घुस जाता है। वह पकड़ा जाता है। चीनियों को यह विश्वास नहीं दिला पाता कि उसकी नीयत में कोई खोट नहीं है और यह सब अनजाने में हुआ है। चीनी सोचते हैं कि करणवीर को यदि वे भारतीय जासूस के रूप में पेश करें तो भारतीय सरकार को नीचा दिखाया जा सकता है। दूसरी ओर भारतीय समझ सरकार समझ जाती है कि करण की बात नहीं सुनी जाएगी, लिहाजा वह करण का आर्मी रिकॉर्ड मिटा देती है और उसके बावजूद उसे इनकार करती है। करण किसी तरह चीनियों को चकमा देने में सफल रहता है और लोपचा बॉर्डर से हिमाचल प्रदेश में घुसता है। किन्नौर होते हुए पठानकोट जाना चाहता है, जहां उसका बेस है। हिमाचल पंजाब बॉर्डर क्रॉस करते ही उसकी मुलाकात सिमरित से होती है। सिमरित अमरल कंवल सिंह के गुंडों से बचकर भाग रही होती है। अमृत कंवल सिंह अपने राजनीतिक लाभ के लिए किसी भी तरह सिमरित से शादी करना चाहता है। अमृत के गुंडे सिमरित का पीछा करते हुए वहां आ पहुंचते हैं। करण उन्हें चेतावनी देता है, लेकिन वे नहीं मानते। बदले में करण के हाथों उन्हें जमकर मार खानी पड़ती है। सिमरित का कहना है कि करण ने उसके लिए और मुश्किलें खड़ी कर दी हैं और जब तक वह अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करेगी, तब तक करण को उसके साथ रहना होगा। सिमरित का पीछा करते हुए अमृत कंवल आ धमकता है और अंधेरिया ब्रिज पर सिमरित को करण के साथ देखता है। कोई चारा न देख सिमरित और करण पुल से नदी में छलांग लगा देते हैं, बहते हुए जंगल जा पहुंचते हैं। सिमरित की कहानी करण सुनाता है और उसकी मदद करने का आश्वासन देता है। जंगल में वे सभी बाहर निकलने की सोचते हैं, तब तक कि अमृत का गुस्सा ठंडा न पड़ जाए। दूसरी ओर अमृत उनका पीछा करना जारी रखता है। अब चूहे बिल्ली का खेल अमृत और उसके आदमी तथा सिमरित करण के बीच शुरू हो जाता है। क्या करण खतरनाक अमृत को अपने आप को ए के सेवेंटी फोर कहता है से कहता है से बचा पाएगा। यह इस फिल्म की कहानी है। Commando A one man army Dilip Ghosh द्वारा निर्देशित और Vipul Amrutlal Shah और Reliance Entertainment द्वारा निर्मित 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की action thriller film है। यह Commando film श्रृंखला की पहली किस्त है। फिल्म में Vidyut Jammwal, Pooja Chopra और Jaideep Ahlawat मुख्य भूमिकाओं में हैं। Jammwal जो Kalaripayattu की भारतीय मार्शल आर्ट में प्रशिक्षित हैं, फिल्म के एक्शन दृश्यों में अपने स्टंट और मार्शल आर्ट खुद करते हैं। निर्देशक, इसको निर्देशित किया था Dilip Ghosh ने और इसमें संगीत दिया था मनन शाह और प्रसाद साठे ने। इस फिल्म का बजट था 170 मिलियन और इसकी कुल कमाई हुई थी दो सौ उनहत्तर मिलियन। फिल्म करण के इर्द गिर्द घूमती है, जो एक भारतीय पैरा एस एफ कैप्टन है जो चीनी हिरासत से भाग गया था। सिमरित नाम की एक महिला से मिलता है जिसका ए के सेवेंटी फोर नाम के एक गैंगस्टर और उसके गुंडे पीछा कर रहे हैं। यह जानकर कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए सिमरित से जबरन शादी करने पर तुली हुई है, करण हस्तक्षेप करता है और उसकी रक्षा करता है क्योंकि वे जंगल में गहरे तक पीछा करते हैं, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के गुर्गों से लड़ने के लिए अपने मार्शल आर्ट युद्ध कौशल का उपयोग करता है। यह फिल्म 12 अप्रैल 2013 को नाटकीय रूप से रिलीज हुई थी। इसके बाद दो सीक्वल आए, Commando two the black money trail जो कि 2017 में आई थी और Commando थ्री जो कि 2019 में आई थी। कहानी पैरा एसएफ के कप्तान करण सिंह डोंगरा को चीनी अधिकारियों ने तब पकड़ लिया जब उसका हेलीकॉप्टर नियमित प्रशिक्षण अभ्यास के दौरान चीनी सीमा पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। करण और उसके वरिष्ठ चीनी को पूर्व की मासूमियत को समझने में असमर्थ है और चीनी भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम करने के लिए करण को जासूस के रूप में ब्रांड करने का फैसला करते हैं। यह महसूस करते हुए कि चीनी अनुपालन नहीं करेंगे, भारत सरकार ने भारतीय सेना को करण के रिकॉर्ड, पहचान को मिटाने और उसके अस्तित्व को नकारने का आदेश दिया। चीनी सेना द्वारा करण को एक साल तक प्रताड़ित किया जाता है, लेकिन बाद में चीनी सैन्य अदालत में ले जाते समय वह भाग निकलता है। वह सिमरत नाम की एक महिला से मिलता है जो खूंखार गैंगस्टर अमृत कंवल ए के सेवेंटी फोर सिंह और उसे गुंडों से भाग रही है। करण ए के सेवेंटी ए के फोर्टी सेवन के राजनेता भाई के नेतृत्व वाले गुंडों से लड़कर उसे बचाता है। वह सिमरत को उसकी सुरक्षा के लिए शहर से बाहर ले जाने का फैसला करता है, लेकिन खुद को ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडों से एक पुल पर घिरा हुआ पाता है। अधिक संख्या में और अधिक बंदूक के कारण वह सिमरत के साथ नदी में कूद जाता है, दो जो बाद में बताता है कि ए के सेवेंटी फोर राजनीतिक लाभ के लिए उससे शादी करना चाहता था। सिमरत ने खुलासा किया कि ए के सेवेंटी फोर का उसके गृह नगर पर पूरा नियंत्रण है, जहां वह डर के मारे लोहे की मुट्ठी से शासन करता है। करण सिमरत की मदद करने का फैसला करता है। ए के सेवेंटी फोर जंगल में दोनों का पीछा करने के लिए अपने संसाधनों का उपयोग करता है, जहां करण ए के सेवेंटी फोर के आदमियों से लड़ने के लिए जंगल युद्ध में अपनी विशेषता का उपयोग करता है। हालाँकि काफ़ी देर तक पीछा करने के बाद करण को ए के सेवेंटी फोर ने पकड़ लिया, जिससे उसे गोली मार दी और उसे एक चट्टान से नीचे फेंक दिया। फिर वह सिमरित के माता पिता को चेतावनी के तौर पर मार देता है। गिरने से बचने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को पीछे चला जाता है। अपने गुर्गों और चीनी द्वारा भेजे गए थेबा नाम के एक हत्यारे का मुकाबला करने के बाद करण ए के सेवेंटी फोर को हरा देता है और सिमरित को बचा लेता है। करण पकड़े गए ए के सेवेंटी फोर को शहर के चौराहे पर ले जाता है, जहां ए के सेवेंटी फोर की जेब में मौजूद पुलिस द्वारा उसे लगभग नाकाम कर दिया जाता है, लेकिन समय रहते अपने पूर्व वरिष्ठ अधिकारी कर्नल द्वारा बचा लिया जाता है। लेकिन सिन्हा करण ए के सेवेंटी फोर को लटकाने और मारने के लिए आगे बढ़ता है। करण फिर शहर के लोगों को निडर होने और ए के सेवेंटी फोर जैसे लोगों से नहीं डरने के लिए कहता है, जो डर से शासन करते हैं। करण खुद को कर्नल सिन्हा के सामने आत्मसमर्पण कर देता है, जहां वह सिमरित को अपना असली नाम बताता है और वापस आने का वादा करता है। Vidyut Jammwal, जिसने कप्तान करणवीर यानी करण सिंह डोगरा के पैरा एसएस के रूप में रोल निभाया है। पूजा हेगड़े जो कि सिमरित कौर के रूप में रोल निभाया है। Jaideep Ahlawat अमृत जो कि एक फोर्टी सब forty four seventy four colonel के रूप में एक खूंखार गैंगस्टर के रूप में भूमिका निभाई है। अगर बात करें इसके संगीत की तो Commando का साउंड ट्रैक एल्बम 28 मार्च 2013 को लोकप्रिय डिजिटल संगीत प्लेटफॉर्म आईट्यून्स और अमेजन पर डिजिटल डाउनलोड के रूप में जारी किया गया था। इसमें पाँच मूल ट्रैक शामिल थे। संगीत मन्नान शाह द्वारा रचित था, जिसके बोल मयूरपुरी द्वारा लिखे गए थे, जबकि पृष्ठभूमि स्कोर प्रसाद सस्ते द्वारा बनाया गया था। इस फिल्म में कुल चार गाने थे, लट जवान, सावन बैरी, मुंगडा और लीना देना, जिसे गाया था ध्रुव संसारी, राहत फतेह अली खान, सुनिधि चौहान और दलेर मेहंदी ने। रिलीज होने पर Commando ने आलोचकों से मिश्रित सकारात्मक समीक्षा प्राप्त की। रिव्यू बोल डॉट कॉम पर इसे प्रमुख साइटों के औसत समीक्षा लेकर थ्री आउट ऑफ फाइव मिला, जबकि बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने Commando को पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और कहा, एक हाई वोल्टेज एक्शन फेयर जो रसिक यानी स्पंदित और कुछ एड्रेनालाईन पंपिंग स्टंट के साथ पैक किया गया है। The times of India की मीना अय्यर ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार देकर यह टिप्पणी की कि युगों में पहली बार एक्शन सीन पूरी तरह से कायल है। इंडियन एक्सप्रेस की सुभा गुप्ता ने इसे पाँच में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार दिए और सम्मानित किया गया, यह देखते हुए कि एक एक्शन फिल्म में गीत और नृत्य के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। इसमें कोई दिमाग नहीं है, इसमें एक कहानी भी है जो चरमराती है। इन परेशानियों को कम करते हुए यह एक शुद्ध एड्रेनालाईन रस होता है। एनडीटीवी के सैबल चटर्जी ने इसे पाँच में से दो स्टार दिए और टिप्पणी की कि Commando में स्पष्ट रूप से डाले गए सभी बहादुर तकनीकी प्रयासों के बावजूद अंतिम परिणाम पर्याप्त रूप से सम्मोहक नहीं है।
इन डॉट कॉम की अलीसा कोएल्हो ने यह कहते हुए फिल्म को 2.5 स्टार दिए, Commando one man army one man show है, जहां विद्युत अपना सारा भार अपने कंधों पर उठाते हैं। फिल्म ने अपने शुरुआती दिन में लगभग 35 मिलियन की कमाई की। फिल्म ने अपने पहले सप्ताहांत में 113 मिलियन की कमाई की। अपने पहले सप्ताहांत में इसने लगभग एक सौ तिहत्तर मिलियन रुपए कमाए और सिंगल स्क्रीन में अच्छा व्यवसाय किया। नामलेस मीडिया फिल्म के जर्मन वितरक ने अगस्त 2019 में चार सीमित संस्करण मीडिया पुस्तकें जारी की, जिसमें मूल अनकट संस्करण के अलावा एक पूर्ण एक्शन संस्करण शामिल था। इस वैकल्पिक कट के गाने और इंटरमिशन यार्ड को हटा दिया जाता है। फिल्म की सफलता के बाद इसे दो सीक्वल प्राप्त हुए। Commando टू शीर्षक पहली वाली फिल्म 2017 में रिलीज हुई थी, जबकि Commando थ्री 2019 में रिलीज हुई थी। Commando a one man army शायद रियल से लगने वाले कुछ एक्शन सीन हटा दिए जाएं तो यह एक रीजनल सिनेमा की दोयम दर्जे जैसी वाली फिल्म हो जाएगी। फिल्म की एकमात्र खूबसूरती उसका एक्शन है। इस एक्शन को कंप्यूटर या ग्राफिक्स डिजाइन के जरिए नहीं बल्कि रियल तरीके से शूट किया गया है। लगता है कि वाकई में कोई आदमी 10-20 गुंडों को पीट रहा है। इस एक्शन दृश्यों के अलावा यह फिल्म अपनी कहानी, उसे कहने के अंदाज और अभिनय तीनों ही क्षेत्रों में बुरी तरह से मात खाती है। फिल्म में जो बातें फ्लैशबैक में होनी चाहिए वहां से यह फिल्म शुरू होती है। फिल्म में घटनाओं को दिखाने का सीक्वेंस भी फिल्मी न होकर एक अपराध समाचार जैसा सपाट लगता है। फिल्म में लीड रोल कर रहे Vidyut Jammwal एक्शन दृश्यों में जितने अच्छे और सहज लगते हैं, अभिनय करने के मामले में उतने ही कमजोर और बनावटी। फिल्म एक्शन दृश्यों पर इतनी आश्रित है कि गानों में भी विद्युत डांस नहीं बल्कि एक्शन कर रहे होते हैं। कोई भी फिल्म कुछ अच्छे दृश्यों का कोलाज बनकर अच्छी नहीं बनाई जा सकती। यह बात फिल्म के निर्देशक Dilip Ghosh को अंत तक समझ में नहीं आती। यह कहानी भारतीय सेना के Commando करण यानी Vidyut Jammwal की है। नियमित अभ्यास के दौरान करण का हेलीकॉप्टर चीन के सीमा के पास क्रैश हो जाता है। चीनी सेना उसे भारत का जासूस समझकर गिरफ्तार कर लेती है। लंबी यातना के बाद करण वहां से भाग निकलता है। वहां से निकलकर वह पंजाब के एक कस्बे सियालकोट पहुंचता है। वहां बस स्टॉप पर उसे घर से भागी हुई एक लड़की सिमरन यानी Pooja Chopra मिलती है। उसके पीछे उस इलाके के बड़े बदमाश ए के सेवेंटी फोर यानी Jaideep Ahlawat गुंडे लगे हैं। करण पूजा को उन गुंडों से बचाता है। अब ए के सेवेंटी फोर का दुश्मन पूजा के साथ करण भी है। करण पूजा को लेकर जंगल में भाग जाता है। ए के सेवेंटी फोर और उसके गुंडे जंगल में भी उसका पीछा करते हैं। यहाँ करण और ए के सेवेंटी फोर के आदमियों के बीच कई बार मुठभेड़ होती है। कई फिल्मों की तरह यहाँ भी चुप से रहने वाले करण पर बातूनी सिमरन फिदा हो जाती है। फिल्म के क्लाइमैक्स में यह दिखाया जाता है कि करण किस तरह से ए के सेवेंटी फोर को सियालकोट के चौराहे पर सारे आम फांसी देता है, जो कि अस्सी के दशक की फिल्मों जैसा लगता है। यदि खालिस अभिनय की बात की जाए तो ए के सेवेंटी फोर का किरदार निभाने वाले Jaideep Ahlawat सब पर भारी पड़े हैं। सफ़ेद आंखों वाला ऐसा इंसान जो किसी का कत्ल करते समय उसे संता बंता के जोक सुनाता है, दर्शकों को डराता भी है और हंसाता भी। फिल्म का लीड रोल करने वाले Vidyut Jammwal ने एक्शन दृश्यों में अपनी खूबी दिखाई है, ऐसा एक्शन जो रियल भी लगे और प्रभावी भी। लेकिन जहां बात अभिनय की आती है, विद्युत खामोश से हो जाते हैं। कुछ डायलॉग जो उन्हें बुलवाए गए हैं वह अच्छे होते हुए भी अपनी चमक खो देते हैं। एक गाने में भी उनका एक्शन नुमा डांस करना मजाकिया लगता है। 2009 में मिस वर्ल्ड रही Pooja Chopra की यह पहली फिल्म है। पूजा सुंदर तो लगती है पर अभिनय बिल्कुल नहीं कर पाती। अपने माँ बाप के मरने की बात वह उस अंदाज में कहती हैं जिस अंदाज और संजीदगी से लोग घर की चाबी खो जाने की बात कहते हैं। लगता है कि संवाद पूजा के मुंह में ठूंस दिए गए थे और उन्होंने बस उन्हें मुंह से किसी तरह से निकाल दिया है। फिल्म से थोड़ा बहुत इत्तेफाक रखने वाले दर्शकों को यह बार बार लगेगा कि यह निर्देशक की पहली फिल्म है। हिंदी फिल्मों में दर्जनों बार प्रयोग किए गए कई सीन उठाकर यहाँ डाल दिए गए हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में जब विलन की गोली से घायल हुआ हीरो दोबारा उसे बदला लेने के लिए लौटता है तो बैकग्राउंड में चढ़ता हुआ सूरज दिखाना मजाकिया और भद्दा सा लगता है। Dilip Ghosh की मजबूती एक्शन दृश्यों में दिखती है। एक्शन दृश्यों को रियल तरीके से दिखाने के अलावा दिलीप हर जगह कमज़ोर और पुरानी फिल्मों की नकल करते हुए दिखते हैं। फिल्म का अंत और उस अंत के तरीके को भांप चुके दर्शक जब फिल्म में ख़त्म होने का इंतजार करते हैं तो उसी समय आया एक आइटम सॉन्ग उन्हें इरिटेट कर देता है। दिलीप को कहां पर क्या दिखाना है यह कला भी सीखनी होगी। राहत फ़तेह अली खान द्वारा गाया गया गाना सावन बैरी सुनने में अच्छा लगता है, बाकी सारे गाने कमज़ोर और बकवास हैं। यदि आप कुछ ऐसे एक्शन सीन देखना चाहते हैं जो वाकई रियल लगे तो आप ये फिल्म जरूर देखें। एक्शन दृश्य के अलावा फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है। यदि एक्शन ही एक्शन।